मत्ति रचित सु समाचार अध्याए एक इब्राहिम की संतान दाउद की संतान येशु मसीह की वन्शावली इब्राहिम से इसहाक उत्पन हुआ इसहाक से याकूब उत्पन हुआ और याकूब से यहूदा और उसके भाई उत्पन हुए यहूदा से फिरिस और यहूदा और तामार से जोरह उत्पन हुए फिरिस से हिस्रोन उत्पन हुआ और हिस्रोन से राम उत्पन हुआ राम से अम्मी नादाब उत्पन हुआ और अम्मी नादाब से नहशोन और नहशोन से सलमोन उत्पन हुआ सलमोन और राहब से बोज उत्पन हुआ बोज और रूत से उबेद उत्पन हुआ और उबेद से यिशे उत्पन हुआ यिशे से दाउद राजा उत्पन हुआ दावद से सुलेमान उस स्त्री से उत्पन हुआ, जो पहले उर्याह की पत्नी थी, सुलेमान से रहबाम उत्पन हुआ, और रहबाम से अभियाह उत्पन हुआ, और अभियाह से आसा उत्पन हुआ, आसा से यहुशाफात उत्पन हुआ, और यहुशाफात से योराम उत्पन ह और योराम से उज्जियाह उत्पन हुआ, उज्जियाह से योताम उत्पन हुआ, और योताम से आहाज उत्पन हुआ, और आहाज से हिजकियाह उत्पन हुआ, हिजकियाह से मनश्षिह उत्पन हुआ, और मनश्षिह से आमोन उत्पन हुआ, और आमोन से योशियाह उत्पन बाबुल जाने के समय में योशिया से यकुन्याह और उसके भाई उत्पन्न हुए। बंदी होकर बाबुल पहुँचाए जाने के बाद यकुन्याह से शालतियल उत्पन्न हुआ। और शालतियल से जरुब बाबिल उत्पन्न हुआ। और इलियाजार से मत्तान उत्पन्न हुआ। और मत्तान से याकुब उत्पन्न हुआ। याकुब से य practiced यूसुफ उत्पन्न हुआ। जो मर्यम का पती था जिस से यीशु जो मसीह कहलाता है उत्पन्न हुआ। इब्रहीम से दाउद तक सब चौधे पीड़ी हुई और दाउद से बाबुल को बंदी होकर पहुँचाए जाने के समय से लेकर मसीह तक चौधे पीड़ी हुई अब हीशु मसीह का जन्म इस प्रकार से हुआ जब उसकी माता मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकठा होने से पहले वो पवित्र आत्मा की ओर से गर्भवती पाई गई सो उसके पती यूसुफ ने जो धर्मी था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से त्याग देने का विचार किया जब वो इन बातों की सोच ही में था तो प्रभू का स्वर्गदूत उसे स्वपन में दिखाई दे कर कहने लगा हे यूसुफ दाउद की संतान तु अपनी पत्नी मर्यम को अपने यहां लाने से मत डर क्योंकि जो उसके गर में है वो पवित्र आत्मा की ओर से है वो पुत्र जनेगी और तु उसका नाम येश्यु रखना क्योंकि वो अपने लोगों का उनके पापों से उद्दार करेगा ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभु ने भविश्वत द्वक्ता के द्वारा कहा था वो पूरा हो कि देखो एक कुमारी गर्भवती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इम्मानुवेल रखा जाएगा जिसका अर्थ ये है परमेश्वर हमारे साथ सो यूसुफ नीन से जाग कर प्रभु के दूत की आज्या अनुसार अपनी पत्नी को अपने यहां ले आया और जब तक वो पुत्र न जनी तब तक वो उसके पास न गया और उसने उसका नाम येश्वर रखा अध्याय दो हेरो देश राजा के दिनों में जब यहूदिया के बैतल हम में येश्व का जन्म हुआ तो देखो पूर्व से कई जियोतिशी यरूशलेम में आकर पूछने लगे यहूदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है कहा है क्योंकि हमने पूरव में उसका तारा देखा है और उसको प्रणाम करने आये है ये सुनकर हेरोदे вопрос राजा और उसके साथ सारा यरूशलेम खबרה गया और उसने लोगों के सब महायाजकों और शास्तियों को इकठा करके उनसे पूछा मसीही का जन्म कहा होना चाहिए उन्होंने उससे कहा यहुदिया के बैतलहम में क्योंकि भविश्य द्वक्ता के द्वारा यू लिखा गया है हे बैतलहम जो यहुदा के देश में है तु किसी रीती से यहुदा के अधिकारियों में सबसे छोटा नहीं क्योंकि तुझ में से एक अधिपती निकलेगा जो मेरी प्रजा इस्राइल की रखवाली करेगा तब हेरो देश ने जियोतिशियों को चुपके से बुला कर उनसे पूछा तारा ठीक किस समय दिखाई दिया था और उसने यह कहकर उन्हें बैतलहम भेजा कि जाकर उस बालक के विशे में ठेक ठेक मालूम करो और जब वो मिल जाए तो मुझे समाचार दो कि मैं भी आकर उसको प्रणाम करूँ वे राजा की बात सुनकर चले गए और देखो जो तारा उन्होंने पूर्व में देखा था वो उनके आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगा के ऊपर पहुँचकर टहर गया उस तारे को देखकर वे अती आनन्दित हुए और उस घर में पहुँचकर उस बालक को उसकी माता मर्यम के साथ देखा और मूँ के बल गिरकर उसे प्रणाम किया और अपना अपना थैला खोलकर उसको सोना लोबान और गंधरस की भीट चड़ाई तब स्वप्न में ये चिताउनी पाकर कि हेरो देश के पास फिर ना जाना वे दूसरे मार्ग से होकर अपने देश को चले गए उनके चले जाने के बाद प्रभू के एक दूत ने स्वप्न में यूसुफ को दिखाई दे कर कहा उट उस बालक को और उसकी माता को लेकर मिस्र देश को भाग जा जब तक मैं तुझ से ना कहूं तब तक वही रहना क्योंकि हेरोदेश इस बालक को ढूने पर है कि उसे मरवा डाले वो राथ ही को उठकर बालक और उसकी माता को लेकर मिस्र को चल दिया हेरोदेश के मरने तक वो वही रहा इसलिए कि वो वचन जो प्रभू ने भविश्व द्वक्ता के द्वारा कहा था कि मैंने अपने पुत्र को मिस्र से बुलाया पूरा हो जब हेरोदेश ने देखा कि जियोतिशियों ने उसके साथ ठटा किया है तब वो क्रोज से भर गया और लोगों को भेज कर जियोतिशियों से ठीक ठीक पूछे हुए समय के अनुसार बैतल हम और उसके आसपास के सब लड़कों को जो दो वर्ष के वो उससे छोटे थे मरवा डाला तब जो वचन यिर्मियाह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था पूरा हुआ के रामाह में एक करुण नाद सुनाई दिया रोना और बड़ा विला राहेल अपने बालकों के लिए रो रही थी और शान्त होना न चाहती थी क्योंकि वे हैं नहीं हेरो देश के मरने के बाद प्रभू के दूत ने मिस्र में यूसुफ को स्वप्न में दिखाई दे कर कहा उठ बालक और उसकी माता को लेकर इसरायल के देश में चला जाँ क्योंकि जो बालक के पान लेना चाहते थे वे मर गए वो उठा और बालक और उसकी माता को साथ लेकर इसरायल के देश में आया परन्तु ये सुनकर कि अर्खिलाउस अपने पिता हेरो देश की जगा यहूदिया पर राज्य कर रहा है वहां जाने से डरा और स्वप्न में चिताउनी पाकर गलेल देश में चला गया वो नासरत नाम नगर में जाबसा कि वो बचन पूरा हो जो भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा कहा गया था कि वो नासरी कहलाएगा अध्याय तीन उन दिनों में युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला आकर यहूदिया के जंगल में ये प्रचार करने लगा मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकाट आ गया है ये वही है जिसकी चर्चा यशा यह भविश्य द्वक्ता के द्वारा की गई थी कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो उसकी सडकें सीधी करो ये युहन्ना उंट के रोम का वस्त्र पहने था और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे हुए था उसका भोजन टिड्डियां और बनमधु था तब यरूशलेम के और सारे यहूदिया के और यर्दन के आसपास के सारे देश के लोग उसके पास निकलाएं और अपने अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बबतिस्मा लिया जब उसने बहुतेरे फरीसियों और सदूकियों को बबतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा की हे साप के बच्चो तुम्हें किस ने जता दिया के आने वाले क्रोध से भागो मन फिराओ के योग के फल लाओ अपने अपने मन में ये ना सोचो कि हमारा पिता इबराहीम है क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ परमेश्वर इन पत्थरों से इबराहीम के लिए संतान उत्पन कर सकता है अब कुलहडा पेडों की जड़ पर रखा हुआ है इसलिए जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में जोका जाता है मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराओ का बप्तिस्मा देता हूँ परंतु जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे अधिक शक्तिशाली है मैं उसकी जूती उठाने के योग्य नहीं वो तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बप्तिस्मा देगा उसका सूप उसके हाथ में है वो अपना खलिहान अच्छी रीती से साफ करेगा और अपने ग्यों को तो खत्ते में कठा करेगा परंतु भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं उस समय येशू गलील से यर्दन के किनारे पर युहन्ना के पास उससे बप्तिस्मा लेने आया परंतु युहन्ना ये कहकर उसे रोखने लगा कि मुझे तेरी हाथ से बप्तिस्मा लेने की आवशक्ता है और तु मेरी पास आया है येशू ने उसको ये उत्तर दिया अभी तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रीती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है उसने उनकी बात मान ली और येशू बप्तिस्मा लेकर तुरंत पानी से उपर आया और देखो उसके लिए आखाश खुल गया और उसने परमेश्वर की आत्मा को कबूतर की नाई उतरते और अपने उपर आते देखा और ये आखाश्वानी हुई ये वेरा प्रेपुत्र है जिससे में अध्यन्त प्रसन्य हूँ अध्याए चार तब उस समय आत्मा येश्व को जंगल में ले गया कि इबलीस से उसकी परीक्षा हो वो चालीस दिन और चालीस रात निराहार रहा अंत में उसे भूक लगी तब परकने वाले ने पास आकर उससे कहा यदि तु परमेश्वर का पुत्र है तो कह दे कि ये पुत्थर रोठिया बन जाए है हाहाहा उसने उत्तर दिया लिखा है कि मनुष्य केवल रोठी ही से नहीं परन्तु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा तब इबलीस उसे पवित्र नगर में ले गया और मंदिर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदि तु परमेश्वर का पुत्र है तो अपने आपको नीचे गिरा दे क्योंकि लिखा है कि वो तेरे विश्य में अपने स्वर्ग दूतों को आग्या देगा और वे तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे कही ऐसा नहों कि तेरे पाओं में पत्थर से ठेस लगे येश्यो ने उससे कहा ये भी लिखा है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न कर फिर शैतान उसे एक बहुत ऊचे पहाड पर ले गया और सारे जगत के राज्य और उनका विभव दिखा कर उससे कहा यदि दू गिर कर मुझे प्रणाम कर तो मैं या साब कुछ तुझे दे दूँगा तब येश्यो ने उससे कहा हे शैतान दूर हो जा क्योंकि लिखा है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर तब शैतान उसके पास से चला गया और देखो स्वर्ग दूद आकर उसकी सेवा करने लगे जब उसने ये सुना कि यूहन्ना पकडवा दिया गया तो वो गलील को चला गया वो नासरत को छोड़कर कफर नहूम में जो जील के किनारे जबूलून और नप्ताली के देश में है जाकर रहने लगा कि जो यशाय यह बविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो जबूलून और नप्ताली के देश जील के मार्क से यर्दन के पार अन्य जातियों का गलील जो लोग अंधकार में बैठे थे उन्होंने बड़ी जोती देखी और जो मृत्यु के देश और छाया में बैठे थे उन पर जोती चम की उस समय से येशु ने प्रचार करना और ये कहना अरंब किया पन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है उसने गलील की जील के किनारे फिरते हुए दो भाईयों अर्थात शमावन को जो पतरस कहलाता है और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा वे मच्वे थे उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ मैं तुमको मनुष्यों के मच्वे बनाऊंगा वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए और वहां से आगे बढ़कर उसने और दो भाईयों अर्थात जब्दी के पुत्र याकूब और उसके भाई युहन्ना को अपने पिता जब्दी के साथ नाव पर अपने जालों को सुधारते देखा उन्हें भी बुलाया वे तुरंत नाव और अपने पिता को छोड़कर उसके पीछे हो लिए येशु सारे गलील में फिरता हुआ उनकी सभाओं में उपदेश करता और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता और लोगों की हर प्रकार की बीमारी और दुरबलता को दूर करता रहा सारे सूर्या में उसका यश फैल गया और लोग सब बीमारों को जो नाना प्रकार की बीमारियों और दुखों में पड़े हुए थे और जिन में दुश्ट आत्माई थी और निर्गी वालों और जोले के मारे हुऊं को उसके पास लाए और उसने उन्हें चंगा किया और गलील और दिकापुलिस और यरुशलेम और यहूदिया से और यर्दन के पार से भीड की भीड उसके पीछे हो ली अध्याए पांच वो इस भीड को देखकर पहाड पर चड़ गया और जब बैठ गया तो उसके चेले उसके पास आए और वो अपना मुख खोल कर उन्हें ये उपदेश देने लगा धन्य हैं वे जो मन के दीन है क्योंकि स्वर्क का राज्य उन्हीं का है धन्य हैं वे जो शोक करते हैं क्योंकि वे शांती पाएंगे धन्य हैं वे जो नम्र हैं क्योंकि वे पृत्वी के अधिकारी होंगे धन्य हैं वे जो धर्म के भूके और प्यासे हैं क्योंकि वे त्रिप्त किये जाएंगे धन्य हैं वे जो दयावंत हैं क्योंकि उन पर दया की जाएगी धन्य हैं वे जिनके मन शुद्ध हैं क्योंकि वे परमेश्वर को देखेंगे धन्य हैं वे जो मेल कराने वाले हैं क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे धन्य हैं वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है धन्य हो तुम जब मनुष्य मेरे कारण तुम्हारी निंदा करें और सताएं और छूट बोल बोल कर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बाते कहें अहनन्दित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है इसलिए कि उन्होंने उन भविश्य द्वक्ताओं को जो तुम से पहले थे इसी रीती से सताया था तुम पृत्वी के नमक हो परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड जाए तो वो फिर किस वस्तु से नमकीन किया जाएगा फिर वो किसी काम का नहीं केवल इसके की बाहर फैंका जाए और मनुश्यों के पैरों तले रौदा जाए तुम जगत की जोती हो जो नगर पहाड पर बसा हुआ है वो छिप नहीं सकता और लोग दिया जलाकर पैमाने के नीचे नहीं परन्तु दीवट पर रखते हैं तब उससे घर के सब लोगों को प्रकाश पहुँचता है उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुश्यों के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देखकर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में हैं बढ़ाई करें ये ना समझो कि मैं व्यवस्था या भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तकों को लोब करने आया हूं लोब करने नहीं परन्तु पूरा करने आया हूं क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक आकाश और पृत्वी तल न जाएं तब तक व्यवस्था से एक मात्रा या एक बिंदू भी बिना पूरा हुए नहीं टलेगा इसलिए जो कोई इन छोटी से छोटी आग्याओं में से किसी एक को तोड़े और वैसा ही लोगों को सिखाए वो स्वर्क के राज्य से सबसे छोटा कहलाएगा परंतु जो कोई उनका पालन करेगा और उन्हें सिखाएगा वही स्वर्क के राज्य में महान कहलाएगा क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ यदि तुम्हारी धार्मिक्ता शास्त्रियों और फरीसियों की धार्मिक्ता से बढ़कर न हो तो तुम स्वर्क के राज्य में कभी प्रवेश करने ना पाओगे तुम सुन चुके हो पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था हत्या न करना और जो कोई हत्या करे वो कचेहरी में दंड के योग्य होगा परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ जो कोई अपने भाई पर क्रोध करे वो कचेहरी में दंड के योग्य होगा और जो कोई अपने भाई को निकम्मा कहे वो माहसवा में दंड के योग्य होगा जो कोई कहे अरे मुर्क वो नर्क की आग के दंड के योग्य होगा इसलिए यदि तू अपनी भेंट वेदी पर लाए और वहाँ तू स्मरण करे कि तेरे भाई के मन में तेरी और से कुछ विरोध है तो अपनी भेंट वहीं वेदी के सामने छोड़ दे जाकर पहले अपने भाई से मेल कर तब आकर अपनी भेंट चड़ा जब तक तू अपने मुद्दई के साथ मारग ही में है उससे शिग्र मेल कर ले कहीं ऐसा ना हो कि मुद्दई तुझे हाकिम को सौपे और हाकिम तुझे सिपाई को सौप दे और तू बंदी ग्रह में डा पाएगा तुम सुन चुके हो कहा गया था व्यभिचार न करना परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ यदि कोई किसी स्त्री पर कूद्रिष्टी डाले वो अपने मन में उससे व्यभिचार कर चुका यदि तेरी दाहिनी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर फैंक दे क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसको काट कर फैंक दे क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए ये भी कहा गया था जो कोई अपनी पत्नी को त्याग दे तो उसे त्याग पत्र दे परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई अपनी पत्नी को व्यभिचार के सिवा किसी और कारण से छोड़े तो वो उससे व्यभिचार करवाता है और जो कोई उस त्यागी हुई से ब्याह करे, वो व्यभिचार करता है, फिर तुम सुन चुके हो, कि पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था, जूटी शपत न खाना, परंतु प्रभू के लिए अपनी शपत को पूरी करना, परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ, कभी शपत न खाना, ना तो स्वर्ख की, क्यों क्योंकि वो उसके पावों की चौकी है, ना यरुशलेम की, क्योंकि वो महराजा का नगर है, अपने सिर्की भी शपत न खाना, योंकि तू एक बाल को भी न उजला, न काला कर सकता है, तुम्हारी बात हा की हा, या नहीं की नहीं हो, जो कुछ इस से अदिक होता है, वो तुम सुन चुके हो, कहा गया था, आख के बदले आख, और दांत के बदले दांत, परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ, बुरे का सामना न करना, परन्तु यदि कोई तेरे दाहिने गाल पर थपड मारे, उसकी और दूसरा भी फेर दे, और यदि कोई तुझ पर नालिश क तेरा कुर्टा लेना चाहे, तो उसे दोहर भी ले लेने दे, जो कोई तुझे कोस भर बेगार में ले जाए, उसके साथ दो कोस चला जा, जो कोई तुझ से मांगे, उसे दे, और जो तुझ से उधार लेना चाहे, उससे मुह नमोड तुम सुन चुके हो, कहा गया था, और अपने बैरी से बैर परन्तु मैं तुम से ये कहता हूँ अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो जिससे तुम अपने स्वर्ग्य पिता की संतान ठहरोगे क्योंकि वो भलों और बुरों दोनों पर अपना सूरे उदे करता है और धर्मियों और अधर्मियों दोनों पर मेह बरसाता है क्योंकि यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों ही से प्रेम रखो तो तुमारे लिए क्या फल होगा क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा ही नहीं करते और यदी तुम केवल अपने भाईयों ही को नमस्कार करो तो कौन सा बड़ा काम करते हो क्या अन्य जाती भी ऐसा नहीं करते इसलिए चाहिए कि तुम सिद्ध बनो जैसा तुम्हारा स्वर्ग्य पिता सिद्ध है सावधान रहो तुम मनुष्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम न करो नहीं तो अपने स्वर्ग्य पिता से कुछ भी फल न पाओगे इसलिए जब तु दान करे तो अपने आगे तुर ही न बजवा जैसा कपटी सभाओं और गलियों में करते हैं कि लोग उनकी बढ़ाई करें मैं तुम से सच कहता हूँ वे अपना फल पाचुके जब तु दान करे तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है उसे तेरा बाया हाथ न जानने पाए कि तेरा दान गुप्त रहे और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा और जब तु प्रार्थना करे तो कपटियों के समान न हो क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए सभाओं में और सडकों के मोडों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उनको अच्छा लगता है मैं तुमसे सच कहता हूँ वे अपना प्रतिफल पा चुके परन्तु जब तु प्रार्थना करे तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में हैं प्रार्थना कर और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा प्रार्थना करते समय अन्य जातियों की नाई बकबक ना करो क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी तुम उनकी नाई न बनो क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या आवशक्ता है सो तुम इस रीति से प्रार्थना किया करो हे हमारे पिता तू जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए तेरा राज्य आए तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती है वैसी ही प्रिछ्वी पर भी हो हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है वैसी ही तु हमारे अपराधों को भी ख्षमा कर और हमें परिक्षा में नला परंतु बुराई से बचा क्योंकि राज्य, पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं आमीन क्योंकि यदि तुम मनुश्यों के अपराध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुमें क्षमा करेगा और यदि तुम मनुश्यों के अपराध क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा न करेगा जब तुम उपवास करो तो कपटियों की नाई तुम्हारे मुह पर उदासी न चाई रहे क्योंकि वे अपना मुह बनाए रहते हैं कि लोग उन्हें उपवासी जाने मैं तुम से सच कहता हूँ वे अपना प्रतिफल पा चुके परंतु जब तुम उपवास करे तो अपने सिर पर तेल मल और मुह दो कि लोग नहीं परंतु तेरा पिता जो गुप्त में है तुझे उपवासी जाने इस दशा में तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा अपने लिए प्रतिफी पर धन इकठा न करो जहां कीडा और काई बिगाडते हैं और जहां चोर सेंद लगाते और चुराते हैं अपने लिए स्वर्ग में धन इकठा करो जहां ना तो कीड़ा और ना काई बिगाड़ते हैं और जहां चोर न सेंद लगाते ना चुराते हैं क्योंकि जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा शरीर का दिया आँख है यदि तेरी आँख निर्मल हो तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला होगा परंतु यदि तेरी आँख बुरी हो तो तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा इस कारण वो उजियाला जो तुझ में है यदि अंधकार हो तो वो अंधकार कैसा बढ़ा होगा कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता क्योंकि वो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा वो एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुछ जानेगा तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते मैं तुमसे कहता हूँ अपने प्राण के लिए ये चिंता न करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे और ना अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे क्या भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर नहीं आकाश के पक्षियों को देखो वे ना बोते हैं न काटते हैं और ना खतों में बटोरते हैं तो भी तुम्हारा स्वर्ग्य पिता उनको खिलाता है क्या तुम उनसे अधिक मुल्ले नहीं रखते तुम में कौन है जो चिन्ता करके अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है और वस्त्र के लिए क्यू चिन्ता करते हो जंगली सोसनों पर ध्यान करो वे कैसे बढ़ते हैं वे ना तो परिश्रम करते न कातते हैं तो भी मैं तुम से कहता हूं कि सुलेमान भी अपने सारे विभव उन में से किसी के समान वस्त्र पहने हुए न था इसलिए जब परमेशवर मैदान की खास को जो आज है और कल भाढ़ में जोंकी जाएगी ऐसा वस्त्र पहनाता है तो हे अलप विश्वासियो तुमको वो क्यों कर न पहनाएगा इसलिए तुम चिंटा करके ये न कहना कि हम क्या खाएंगे या क्या पीएंगे या क्या पहनेंगे क्योंकि अन्य जाती इन सब वस्तूओं की खोज में रहते हैं और तुम्हारा स्वर्ग्य पिता जानता है कि तुम्हें ये सब वस्तूओं चाहिए इसलिए पहले तुम उसके राज्य और धर्म की खोज करो तो ये सब वस्तूओं भी तुम्हें मिल जाएंगी सो कल के लिए चिन्ता न करो क्योंकि कल का दिन अपनी चिन्ता आप कर लेगा आज के लिए आज ही का दुख बहुत है अध्याय साथ दोश मत लगाओ कि तुम पर भी दोश न लगाया जाए क्योंकि जिस प्रकार तुम दोश लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोश लगाया जाएगा और जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुमारे लिए भी नापा जाएगा तु क्यों अपने भाई की आख के तिनके को देखता है और अपनी आख का लटथा तुझे नहीं सूजता जब तेरी ही आख में लटथा है तो तु अपने भाई से कैसे कह सकता है ला मैं तेरी आख से तिनका निकाल दूँ हे कपटी पहले अपनी आख में से लटथा निकाल ले तब तु अपने भाई की आख का तिनका भली भांती देख कर निकाल सकेगा पवित्र वस्तू कुत्तों को न दो और अपने मोती सुवरों के आगे मत डालो ऐसा न हो कि वे उन्हें पावों तले रौंदें और पलट कर तुमको फाड डालें मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा धूंडो तो तुम पाओगे खट खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है जो ढूंडता है वो पाता है और जो खट खटाता है उसके लिए खोला जाएगा तुम में से ऐसा कौन मनुष्य है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वो उससे पत्थर दे वो मचली मांगे तो वो उससे साप दे सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तुएं क्यों ना देगा इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करें तुम भी उनके साथ वैसाही करो क्योंकि व्यवस्ता और भविश्य द्वक्ताओं की शिक्षा यही है सकेत भाटक से प्रवेश करो क्योंकि चोड़ा है वो भाटक और चाकल है वो मार्ग जो विनाश को पहुँचाता है और बहुतेरे हैं जो उससे प्रवेश करते हैं क्योंकि सकेत है वो फाटक और सक्रा है वो मार्ग जो जीवन को पहुचाता है और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं जूटे भविश्य द्वक्ताओं से सावधान रहो जो भेडों के भेश में तुम्हारे पास आते हैं परंतू अंतर में फाड़ने वाले भेडिये हैं उनके फलों से तुम उन्हे पहचान लोगे क्या लोग जाडियों से अंगूर या उट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं इसी प्रकार हर एक अच्छा पेड अच्छा फल लाता है और निकम्मा पेड बुरा फल लाता है अच्छा पेड बुरा फल नहीं ला सकता और निकम्मा पेड अच्छा ला सकता है जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है सो उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे जो मुझे हे प्रभू हे प्रभू कहता है उन में से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा परन्तु वही जो मेरे स्वर्गिय पिता की चापर चलता है उस दिन बहुतेरे मुझसे कहेंगे हे प्रभू, हे प्रभू, क्या हमने तेरे नाम से भविश्य द्वानी नहीं की और तेरे नाम से दुष्टात्माओं को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत अचंभे के काम नहीं किये तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा मैंने तुम को कभी नहीं जाना हे कुकर्म करने वालो मेरे पास से चले जाओ इसलिए जो कोई मेरी ये बाते सुनकर उन्हें मानता है वो उस बुद्धिमान मनुष्य की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया और मेह बर्सा और बाड़े आई और आधिया चली और उस घर पर टक्करे लगी परन्तु वो नहीं गिरा क्योंकि उसकी नेव चट्टान पर डाली गई थी परन्तु जो कोई मेरी ये बाते सुनता है और उन्हें पर नहीं चलता वो उस निर्बुद्धी मनुष्य की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर पालू पर बनाया और मिह बर्सा और बाड़े आई और आधिया चली और उस घर पर टक्करे लगी और वो गिर कर सत्यानाश हो गया जब हीशुष ये बातें कह चुका तो ऐसा हुआ कि भीड उसके उपदेश से चकित हुई क्योंकि वो उनके शास्त्रियों के समान नहीं परंतु अधिकारी की नाई उन्हें उपदेश देता था अध्याय आठ जब वो उस पहार से उत्रा तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और देखो एक कोड़ी ने पारस आकर उसे प्रणाम किया और कहा हे प्रभु यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है यीशु ने हाथ बढ़ा कर उसे चुआ और कहा मैं चाहता हूँ तू शुद्ध हो जा और तुरंत वो कोड़ से शुद्ध हो गया यीशु ने उससे कहा देख किसी से न कहना परंतु जाकर अपने आपको याजक को दिखला और जो चड़ावा मूसा ने ठहराया है उसे चड़ा ताकि उनके लिए गवाही हो और जब वो कफर नहूम में आया तो एक सूबेदार ने उसके पास आकर उससे बिनती की कि हे प्रभु मेरा सेवक घर में जोले का मारा बहुत दुखी पड़ा है उसने उससे कहा मैं आकर उसे चंगा करूँगा सूबेदार में उत्तर दिया कि हे प्रभू, मैं इस योगे नहीं कि तू मेरी छट के तले आए, पर केवर मुख से कह दे, तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा, क्योंकि मैं भी पराधीन मनिश हूँ, और सिपाई मेरे हाथ में हैं, जब एक से कहता हूँ जा, तो वो जाता है, और दूसरे को आ, तो वो आता है और अपने दास से कहता हूँ, ये कर तो वो करता है, ये सुनकर ये शुने अचमपा किया, और जो उसके पीछे आ रहे थे, उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, मैंने इसराइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया, मैं तुमसे ये भी कहता हूँ, कि बहुतेरे और पश्चिम से आकर इबराहिम और इसहाक और याकूब के साथ स्वर्क के राज्य में बैठेंगे परन्तु राज्य के संतान बाहर अंध्यारे में डाल दिये जाएंगे वहां रोना और दांत पीषना होगा येशु ने तब सूबेदार से कहा जा जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिए हो और उसका सेवक उसी घड़ी चंगा हो गया और येशु ने पतरस के घर में आकर उसकी सास को जवर में पड़ी देखा उसने उसका हाथ छुआ और उसका जवर उतर गया और वो उठकर उसकी सेवा करने लगी जब संथ्या हुई तब वो उसके पास बहुत से लोगों को लाए जिनमें दुश्ट आत्माएं थी उसने उन आत्माओं को अपने वचन से निकाल दिया और सब बीमारियों को जंगा किया कि जो वचन यशाया भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो उसने आप हमारी दुर्बलताओं को ले लिया और हमारी बीमारियों को उठा लिया यशू ने अपने चारों और एक बड़ी भीड देखकर उस पार जाने की आज्या दी और एक शास्त्री ने पास आकर उससे कहा हे गुरू जहां कहीं तु जाएगा मैं तेरे पीछे पीछे हो लूँगा यशू ने उससे कहा लोमणियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं परन्तु मनुष्य के पुत्र के लिए सिरधरने की भी जगा नहीं है एक और चेले ने उससे कहा हे प्रभू मुझे जाने दे कि पहले अपने पिता को गाड़ दू यशू ने उससे कहा तू मेरे पीछे हो ले और मुर्दों को अपने मुर्दे गाड़ने दे जब वो नाव पर चड़ा तो उसके चेले उसके पीछे हो लिए और देखो जील में एक ऐसा बड़ा दूफान उठा कि नाव लहरों से ठपने लगी और वो सो रहा था तब उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा ए प्रभू हमे बचा हम नाश हुए जाते हैं उसने उनसे कहा हे अल्प विश्वासियों क्यों डरते हो तब उसने उठकर आंधी और पानी को डाटा और सब शान्त हो गया और लोग अचमभा करके कहने लगे ये कैसा मनुष्य है आंधी और पानी भी उसकी आज्या मानते हैं जब वो उस पार गदरेनियों के देश में पहुँचा तो दो मनुष्य जिनमें दुश्टात्माए थी कबरों से निकलते हुए उसे मिले वो इतने प्रचंड थे कि कोई उस मार्ग से जा नहीं सकता था और देखो उन्होंने चिल्ला कर कहा कि अवर्वेशन के पुत्रे हमारे तुसे क्या कब क्या तुस समय से पहले हमें धुखते नहीं यहां आया है उनसे कुछ दूर बहुत से सुवरों का एक जुंड चर रहा था दुश्टात्माओं ने उससे ये कहकर बिनती की कि यदि तू हमें निकलता है तो सुवरों के जुंड में बेज दे उसने उनसे कहा जाओ वे निकल कर सुवरों में बैठ गए और देखो सारा जुंड कडाडे पर से जपट कर पानी में जागिरा और दूब मरा जर्वाहे भागे और नगर में जाकर ये सब बातें और जिन में दुश्ट आत्माई थी उनका सारा हाल सुनाया और देखो सारे नगर के लोग येशु से भेंट करने को निकल आए और उसे देखकर बिनती की हमारे सिवानों से बाहर निकल जा अध्याय नौ फिर वो नाव पर चढ़कर पार गया और अपने नगर में आया और देखो कई लोग एक जोले के मारे हुए को खाट पर रख कर उसके पास लाए येशु ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुत्र धाडस बान तेरे पाप ख्षमा हुए और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा के ये तो परमेश्वर की निंदा करता है येशु ने उनके मन की बाते मालूम करके कहा तुम लोग अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कहना कि उठ और चल फिर परन्तु ये इसलिए है कि तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप ख्षमा करने का अरिकार है उसने जोले के मारे हुए से कहा उठ अपनी खाट उठा और अपने घर चला जा वो उठ कर अपने घर चला गया लोग ये देखकर डर गए और परमेश्वर की महिमा करने लगे जिसने मनुष्यों को ऐसा अधिकार दिया है वहां से आगे बढ़कर हीशू ने मत्ती नाम एक मनुष्य को महसूल की चौकी पर बैठा देखा उसने उससे कहा मेरे पीछे हो ले वो उठ कर उसके पीछे हो लिया और जब वो घर में भोजन करने के लिए बैठा तो बहुतेरे महसूल लेने वाले और पापी आकर हीशू और उसके चेलों के साथ खाने बैठे ये देखकर फरीसियों ने उसके चेलों से कहा तुमारा गुरू महसूल लेने वालूं और पापियों के साथ क्यों खाता है उसने ये सुनकर उनसे कहा वैद्य की आविशकता भले चंगों को नहीं परंतु बीमारों को होती है तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो कि मैं बलिदान नहीं परंतु दया चाहता हूँ क्यूंकि मैं धर्मियों को नहीं परंतु पापियों को बुलाने आया हूँ तब यूहन्ना के चेलों ने उसके पास आकर कहा क्या कारण है कि हम और फरीशी इतना उपवास करते हैं पर तेरे चेले नहीं करते हैं येशू ने उनसे कहा क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है शोक कर सकते हैं पर वे दिन आएंगे जब दुल्हा उनसे अलग किया जाएगा उस समय वे उपवास करेंगे कोरे कपड़े का पैवंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता क्योंकि नया पैवंद पहिरावन से कुछ और खीच लाता है और वो अधिक फट जाता है और नया दाखरस पुरानी मश्कों में नहीं भरते हैं क्योंकि ऐसा करने से मश्के फट जाती हैं और दाखरस बह जाता है और मश्के नाश हो जाती हैं नया दाखरस नई मश्कों में भरते हैं और वे दोनों बची रहती हैं वो उनसे ये बाते कर ही रहा था कि देखो एक सरदार ने आकर उसे प्रणाम किया और कहा मेरी पुत्री अभी मरी है पर तु चल कर अपना हाथ उस पर रख तो वह जिवित हो जाएगी येशु उठकर अपने चेलों समेत उसके पीछे हो लिया और देखो एक स्त्री ने जिसके बारा वर्ष से लहु बैथा उसके पीछे से आकर उसके वस्त्र के आंचल को छूलिया क्योंकि वो अपने मन में कहती थी कि यदि मैं उसके वस्त्र को ही जूलूँगी, तो चंगी हो जाऊंगी। येशु ने फिरकर उसे देखा और कहा, पुत्री डाडस बांध, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है। वस्त्री चंगी हो गई। जब हीशु उस सर्दार के घर में पहुँचा, उसने बांसली बजाने वालों और भीड को हुलड मचाते देखा। उसने उनसे कहा, हच जाओ, लड़की मरी नहीं, पर सोती है। इस पर वो उसकी हसी करने लगे। जब भीड निकाल दी गई, तो उ आगे बढ़ा, तो दो अंधे उसके पीछे, ये पुकारते हुए चले, हे दाउद की संतान, हम पर दया कर। जब वो घर में पहुचा, तो वो अंधे उसके पास आए। येशु ने उनसे कहा, क्या तुम्हें विश्वास है कि मैं ये कर सकता हूँ। उन्हों ने उससे कहा तब उसने उनकी आँखें चूकर कहा, तुम्हारे विश्वास के अनुसार तुम्हारे लिए हो और उनकी आँखें खुल गई। येशु ने उन्हें चिता कर कहा, सावधान कोई इस बात को न जाने। पर उन्होंने निकल कर सारे देश में उसका यश पहला दिया। जब बाहर जा रहे थे, तो देखो लोग एक गूंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी उसके पास लाए। और जब दुष्टात्मा निकाल दी गई, तो गूंगा बोलने लगा, और भीर ने अचंभा करके कहा, इसराइल में ऐसा कभी नहीं देखा गया। परंतु फरीसियों न निकालता है। तब उसने अपने चेलों से कहा, पक्के खेत तो बहुत हैं, पर मजदूर थोड़े हैं, इसलिए खेत के स्वामी से विनती करो, कि वो अपने खेत काटने के लिए मजदूर भेज दें। फिर उसने अपने बारह चेलों को पास बुलाकर उन्हें अशुध आत्माओं पर अधिकार दिया, कि उन्हें निकालें और सब प्रकार की बीमारियों और सब प्रकार की दुरबलताओं को दूर करें। बारह प्रेतियों के नाम ये हैं। उसे पकड़वा भी दिया। को निकालो, तुमने सेंत मेंत पाया है। सेंत मेंत दो, अपने पटुकों में न सोना, न रूपा और न तामा रखना, मार्ग के लिए न जोली रखो, न दो कुर्ते, न जूते और न लाठी लो, क्योंकि मजदूर को उसका भोजन मिलना चाहिए। जिस किसी नगर या गाओं में जाओ, पता लगाओ कि वहां कौन योग्य है, जब तक वहां से न निकलो, उसी के यहां रहो, और घर में प्रवेश करते हुए उसको आशीश देना, यदि उस घर के लोग योग्य होंगे, तो तुम्हारा कल्यान उन पर पहुँचेगा, पर तुम्हारी बातें न सुने, उस घर या उस नगर से निकलते हुए अपने पाओं की धूल जाड डालो, मैं तुमसे सच कहता हूँ, न्याय के दिन उस नगर की दशा से, सदोम और अमोरा के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी, देखो, मैं तुम्हें भेडों की बुद्धिमान और कबूत्रों की नाई भोले बनो, परंतु लोगों से सावधान रहो, क्योंकि वे तुम्हें महा सभाओं में सौंपेंगे, और अपनी पंचायतों में तुम्हें कोडे मारेंगे, तुम मेरे लिए हाकिमों और राजाओं के सामने उन पर और अन्य जातिय पर गवाह होने के लिए पहुचाये जाओगे, जब वे तुम्हें पकडवाएं तो ये चिंता न करना कि हम किस रीती से या क्या कहेंगे, क्योंकि जो कुछ तुमको कहना होगा, वो उसी घड़ी तुम्हें बता दिया जाएगा, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो, परं माता-पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे, मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा, उसी का उध्धार होगा, जब वे तुम्हें एक नगर में सताएं, तो दूसरे को भाग जाना, मैं तुमसे सच कहता हू तुम इसराइल के सब नगरों में न फिर चुकोगे कि मनुष्य का पुत्र आ जाएगा, चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं, और न दास अपने स्वामी से, चेले का गुरू के और दास का स्वामी के बराबर होना ही बहुत है, जब उन्होंने घर के स्वामी को शैतान क तो उसके घरवालों को या ना कहेंगे, सो उनसे मत डरना, क्योंकि कुछ ढपा नहीं, जो खोला न जाएगा, और न कुछ छिपा है, जो जाना न जाएगा, जो मैं तुमसे अंधियारे में कहता हूँ, उसे उजियाले में कहो, और जो कानो कान सुनते हो, उसे कोठों पर से प्रचार करो, जो शरीर को घात करते हैं, पर आत्मा को घात नहीं कर सकते, उनसे मत डरना, पर उसी से डरो, जो आत्मा और शरीर दोनों को नरक में नाश कर सकता है, क्या पैसे में दो गरईये नहीं बिकती, तो भी तुम्हारे पिदा की इच्छा के बिना, उनमें से एक भ मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा उसे मैं भी अपने स्वर्गिय पिता के सामने मान लूँगा पर जो कोई मनुष्यों के सामने मेरा इनकार करेगा उसका मैं भी अपने स्वर्गिय पिता के सामने इनकार करूँगा ये ना समझो कि मैं पृत्वी पर मिलाप कराने को आया हूँ मैं मिलाप कराने को नहीं पर तलवार चलवाने आया हूँ मैं तो आया हूँ कि मनुष्य को उसके पिता से और बेटी को उसकी मा से और बहु को उसकी सास से अलग कर दूँ मनुष्य के बैरी उसके घर ही के लोग होंगे जो माता या पिता को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वो मेरे योग्य नहीं और जो बेटा या बेटी को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वो मेरे योग्य नहीं और जो अपना क्रूस लेकर मेरे पीछे न चले वो मेरे योग्य नहीं जो अपने प्राण बचाता है वो उसे खोएगा और जो मेरे कारण अपना प्राण खोता है वो उसे पाएगा जो तुमें ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है जो भविश्य द्वक्ता को भविश्य द्वक्ता जानकर ग्रहन करे वो भविश्य द्वक्ता का बदला पाएगा और जो धर्मी जानकर धर्मी को ग्रहन करे वो धर्मी का बदला पाएगा जो कोई इन छोटों में से एक को चेला जानकर केवल एक कटोरा ठंडा पानी बिलाए मैं तुमसे सच कहता हूँ, वो किसी रीती से अपना प्रतिफल न खोएगा जब हीशु अपने बारह चेलों को आग्या दे चुका, तो वो उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया यूहन्ना ने बंदी ग्रह में मसीह के कामों का समाचार सुनकर अपने चेलों को उससे ये पूछने भेजा कि क्या आने वला तु ही है या हम दूसरे की बार्ट जो हैं येशु ने उतर दिया जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वो सब जाकर यूहन्ना से कह दो कि अंधे देखते और लंगडे चलते फिरते हैं कोडी शुद किये जाते हैं और बहिरे सुनते हैं मुर्दे जिलाए जाते हैं और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है और धन्य है वो जो मेरे कारण ठोकर नखाए। जब वे वहाँ से चल दिये, तो येशु युहन्ना के विशय में लोगों से कहने लगा, तुम जंगल में क्या देखने गए थे, क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को, फिर तुम क्या देखने गए थे, क्या कोमल वस्त्र पहिने हुए मनुश्य को, देखो जो कोमल वस्त्र पहिनते हैं, वे राजभवनों में रहते हैं, फिर क्यों गए थे, क्या किसी भविश्य द् वरन भविश्य द्वक्ता से भी बड़े को, ये वही है जिसके विशे में लिखा है, देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूं, जो तेरे आगे तेरा मार्ग तयार करेगा, मैं तुमसे सच कहता हूं, जो स्त्रियों से जन्मे हैं, उनमें से युहन्ना बप्तिस्म देने वाले से कोई बड़ा नहीं हुआ, पर जो स्वर्ग के राज्य में छोटे से छोटा है, वो उससे बड़ा है, युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले के दिनों से अब तक स्वर्ग के राज्य में जोड़ होता रहा है, और बलवान उसे चीन लेते हैं, युहन्ना तक सारे भविश्य द्वक्ता और व्यवस्था भविश्य द्वानी करते रहे और चाहो तो मानू एलिया जो आने वाला था वो यही है जिसके सुनने के कान हो वो सुन ले मैं इस समय के लोगों की उपमा किस से दूँ वे उन बालकों के समान हैं जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं हमने तुमारे लिए बांसली बजाई और तुम ना नाचे हमने विलाप किया और तुमने च्छाती नहीं पीटी क्योंकि युहन्ना न खाता आया और न पीता और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा है मनुष्य का पुत्र खाता पीता आया और वे कहते हैं देखो पेटू प्यक्कड मनुष्य महसूल लेने वालों और पापियों का मित्र पर ग्यान अपने कामों से सच्चा ठहराया गया है तब वो उन नगरों को उलाहना देने लगा जिन में उसने बहुतेरे सामर्थ के काम किये थे क्यूंकि उन्होंने अपना मन नहीं फिराया था हाए खुराजीन, हाए बैच सैदा जो सामर्थ के काम तुम में किये गए यदि वे सूर और सैदा में किये जाते तो ताट ओड़कर और राख में बैठकर वे कब के मन फिरा लेते परन्तु मैं तुम से कहता हूँ कि न्याय के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी और हे कफर नहूं क्या तू स्वर्ग तक उँचा किया जाएगा तू तो अधो लोक तक नीचे जाएगा जो सामर्थ के काम तुझ में किये गए हैं यदि सदोम में किये जाते तो वो आज तक बना रहता पर मैं तुम से कहता हूँ न्याय के दिन तेरी दशा से सदोम के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी उसी समय येशू ने कहा हे पिता स्वर्ग और प्रिथ्वी के प्रभू तेरा मैं धन्यवात करता हूँ कि तूने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रगट किया है हाँ हे पिता क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौपा है और कोई पुत्र को नहीं जानता केवल पिता और कोई पिता को नहीं जानता केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहे हे सब ठके और बोज से दबे हुए लोगो मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ, और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज हलका है. अध्याए बारह उस समय येश्व विश्राम के दिन, खेतों में से होकर जा रहा था, और उसके चेलों को भूख लगी, सो वे बाले तोड़ तोड़ कर खाने लगे, फरीसियों ने ये देखकर येश्व से कहा, देख, तेरे चेले वो काम कर रहे हैं, जो विश्राम के दिन करना उचित नहीं, उसने उन से कहा, क्या तुमने नहीं पड़ा, कि दाउद ने, जब वो और उसके साथ ही भूके हुए, तो क्या किया, वो परमेश्वर के घर में गया, और भेंट की रोटियां खाई, जिन्हें खाना न तो उसे और ना उसके साथियों को, पर केवल याजकों को उचित था, या तुमने विवस्था में नहीं पड़ा, कि याजक विश्राम के दिन मंदिर में, विश्राम के दिन की विधी को तोड़ने पर भी निर्दोश ठहरते हैं, पर मैं तुमसे कहता हूँ, यहां वो है, जो मंदिर से भी बड़ा है, यदि तुम इसका अर्थ जानते, कि मैं दया से प्रसन्न हूँ, बलिदान से नहीं, तो तुम निर्दोश को दोशी न ठहराते, मनुष्य का पुत्र तो विश्राम के दिन का भी प्रभू है, वहां से चलकर वो उनकी सभा के घर में आया, और देखो, एक मनुष्य था, जिसका हाथ सूखा हुआ था, और उन्हों उस पर दोश लगाने के लिए उससे पूछा कि, क्या सब के दिन चंगा करना उचित है, उसने उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है, जिसकी एक ही भेड हो, और वो सब्द के दिन गड़हे में गिर जाए, तो वो उसे पकड़ कर ना निकाले, मनुष्य का मुल्य भेड से कितना बढ़कर है, इसलिए सब्द के दिन भलाई करना उचित है, तब उसने उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा, उसने बढ़हाया, और वो फिर दूसरे हाथ की नाई अच्छा हो गया, तब फरीसियों ने बाहर जाकर, येशु के विरोध में सम्मति की, कि उसे किस प्रक प्रकट न करें, कि जो वचन यशाय या भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो, कि देखो, ये मेरा सेवक है, जिसे मैंने चुना है, मेरा प्रिय, जिससे मेरा मन प्रसन्न है, मैं अपना आत्मा उस पर डालूंगा, और वो अन्य जातियों को न्याय क समाचार देगा, वो न जगडा करेगा, और न धूम मचाएगा, और न बाजारों में कोई उसका शब्द सुनेगा, वो कुछले हुए सरकंडे को न तोडेगा, और धूमा देती हुई बत्ती को न बुझाएगा, जब तक न्याय को प्रबल न कराए, और अन्य जातियां उ एक अंधे गुंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी, उसके पास लाए और उसने उसे अच्छा किया, और वो गुंगा बोलने और देखने लगा, इस पर सब लोग चकित होकर कहने लगे, ये क्या दवत की संतान है? परंतु फरीसियों ने कहा, ये तो दुष्टात्माओं क उसने उनके मन की बात जानकर उनसे कहा, जिस किसी राज्य में फूट होती है, वो उजड़ जाता है, और कोई नगर या घराना जिसमें फूट होती है, बनाना रहेगा, और यदि शैतान ही शैतान को निकाले, तो वो अपना ही विरोधी हो गया है, फिर उसका राज्य क्यो और यदि मैं शैतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूं, तो तुम्हारे वन्ष किसकी सहायता से निकालते हैं? इसलिए वे ही तुम्हारा नयाये चुकाएंगे। वो उसका घर लूट लेगा, जो मेरे साथ नहीं, वो मेरे विरोध में है, और जो मेरे साथ नहीं बटोरता, वो बिथराता है। इसलिए मैं तुमसे कहता हूं, मनुष्य का सब प्रकार का पाप और निंदा क्षमा की जाएगी, पर आत्मा की निंदा क्षमा न की जाएगी। जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात करेगा, उसका ये अपराद क्षमा किया जाएगा। परन्तु जो कोई पवित्र आत्मा के विरोध में कुछ कहे, उसका अपराद न तो इस लोक में और ना परलोक में क्षमा किया जाएगा। यदि पेड को अच्छा क या पेड को निकम्मा कहो तो उसके फल को भी निकम्मा कहो क्योंकि पेड फल ही से पहचाना जाता है। इस पर कितने शास्त्रियों और फरीसियों ने उससे कहा। के चिन को छोड़, कोई और चिन उनको न दिया जाएगा। यूनुस तीन रात दिन जल जन्तू के पेट में रहा। वैसे ही मनुश्य का पुत्र तीन रात दिन प्रिठ्वी के भीतर रहेगा। नीनवे के लोग नियाए के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएंगे। क्योंकि उन्होंने यूनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया। और देखो, यहां वो है जो यूनुस से भी बड़ा है। दक्षिन की रानी नियाए के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी। क्योंकि वो सुलेमान का ज्यान सुनने के लिए पृत्वी की छोड से आई। और देखो, यहां वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है। जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है, तो सूखी जगहों में विश्राम ढूंटती फिरती है। और जब नहीं पाती, तब वो कहती है, मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी, लोट जाओंगी। वो आकर उसे सूना, ज़ाडा बुहारा और सजा सजाया पाती है। तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है। और वे उसमें पैठ कर वहां वास करती है, और उस मनुष्य की पिछली दशा पहिले से भी बुरी हो जाती है। इस युक के बुरे लोगों की दशा भी ऐसी ही होगी। जब वो भीर से बाते कर ही रहा था, तो देखो उसकी माता और भाई बाहर खड़े थे और उससे बात करना चाहते थे। किसी ने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हैं और तुससे बात करना चाहते हैं ये सुन उसने कहने वाले को उत्तर दिया कौन है मेरी माता और कौन है मेरे भाई और अपने चेलों की ओर अपना हाथ बढ़ा कर कहा मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्यों मेरा भाई और बेहन और माता है। अध्याय तेरह उसी दिन येशु घर से निकल कर जील के किनारे जा बैठा और उसके पास ऐसी बड़ी भीड इकठी हुई कि वो नाव पर चड़ गया और सारी भीड किनारे पर खाड़ी रही और उसने उनसे द्रिश्टानतों में बहुत सी बातें कही उसने कहा एक बोने वाला बीजबो ने निकला बोते समे कुछ मार्क के किनारे गिरे और पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया कुछ पतरीली भूमी पर गिरे जहां उन्हें मिट्टी न मिली और गहरी मिट्टी न मिलने के कारण वे जल्द उगाए पर सूरज निकलने पर वे जल गए और जड़ ना पकड़ने से सूख गए कुछ ज़ाडियों में गिरे और ज़ाडियों ने बढ़कर उन्हें दबा डाला पर कुछ अच्छी भूमी पर गिरे और फल लाए कोई सौ गुना, कोई साथ गुना, कोई तीस गुना जिसके कान हो, वो सुन ले और जेलों ने पास आकर उससे कहा तु उनसे द्रिष्टानतों में क्यों बाते करता है? उसने उत्तर दिया तुमको स्वर्ग के राज्य भेदों की समझ दी गई है पर उनको नहीं क्योंकि जिसके पास है, उसे दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा पर जिसके पास कुछ नहीं है उससे जो कुछ उसके पास है वो भी ले लिया जाएगा मैं उनसे द्रिष्टानतों में इसलिए बातें करता हूं कि वे देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते और उनके विशे में यशया की भविश्यद्वानी पूरी होती है कि तुम कानों से तो सुनोगे पर समझोगे नहीं और आखों से तो देखोगे पर तुमें न सुझेगा क्योंकि इन लोगों का मन मोटा हो गया है और वे कानों से उंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आखें मूद ली हैं कहीं ऐसा न हो कि वे आखों से देखें और कानों से सुनें और मन से समझें और फिर जाएं और मैं उन्हें चंगा करूं पर धन्य है तुम्हारी आखें की वे देखती हैं और तुम्हारे कान की सुनते हैं क्यूंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बहुत भविश्यद वक्ताओं ने और धर्मियों ने चाहा कि जो बातें तुम देखते हो, देखें, पर न देखीं, और जो बातें तुम सुनते हो, सुने, पर न सुनी, सो तुम बोने वाले का दृष्टांत सुनो, जो कोई राज्ये का वचन सुनकर नहीं समझता, उसके मन में जो कुछ बोया गया था, उसे वो दुष्ट आकर छीन ये वो है जो मार्ग के किनारे बोया गया था, और जो पत्रीली भूमी पर बोया गया, ये वो है जो वचन सुनकर तुरन्त आनंद के साथ मान लेता है. पर अपने में जड़ना पकड़ने के कारण वो थोड़े ही दिन का है और जब वचन के कारण कलेश या उपद्रव होता है तो तुरंत ठोकर खाता है जो जाडियों में बोया गया ये वो है जो वचन को सुनता है पर इस संसार की चिंता और धन का धोका वचन को दबाता है और वो फल नहीं लाता जो अच्छी भूमी में बोया गया ये वो है जो वचन को सुनकर समझता है और फल लाता है कोई सौ गुना कोई साथ गुना कोई तीस गुना उसने उन्हें एक और त्रिष्टात दिया कि स्वर्ग का राज्य उस मनुष्य के समान है जिसने अपने खेत में अच्छा बीज बोया पर जब लोग सो रहे थे तो उसका बैरी आकर गेहूं के बीच जंगली बीज बोकर चला गया जब अंकुर निकले और बाले लगी तो जंगली दाने भी दिखाई दिये इस पर ग्रहस्त के दासों ने आकर उससे कहा ए स्वामी क्या तूने अपने खेत में अच्छा बीज नबोया था फिर जंगली दाने के पौधे उसमें कहां से आये उसने उनसे कहा ये किसी बैरी का का दासों ने उससे कहा, क्या तेरी इच्छा है कि हम जाकर उनको बटोर ले? उसने कहा, ऐसा नहीं, न हो कि जंगली दाने के पौधे बटोरते हुए उनके साथ गेहूं भी उखार लो, कटनी तक दोनों को एक साथ बढ़ने दो, और कटनी के समय मैं काटने वालों से कहूंगा, पहले जंगली दाने के पौधे बटोर कर जलाने के लिए उनके गठे बांद लो, और गेहूं को मेरे खत्ते में इकठा करो, उसने उन्हें एक और दिश्टांत दिया, स्वर्ग का राजे राई के एक दाने के समान है, जिसे किसी मनुष्ये ने लेकर अपने खेत में बो द वो सब बीजों से छोटा तो है, पर जब बढ़ जाता है, तब सब सागपात से बढ़ा होता है, और ऐसा पेड़ हो जाता है, कि आकाश के पक्षी आकर उसकी डालियों पर बसेरा करते हैं। द्रिष्टांतों में लोगों से कही, और बिना द्रिष्टांत वो उनसे कुछ न कहता था, कि जो वचन भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो, कि मैं द्रिष्टांत कहने को अपना मूह खोलूंगा, उन बातों को जो जगत की उत्पत्ति से गुप् खेत के जंगली दाने का द्रिष्टांत हमें समझा दें, उसने उनको उत्तर दिया कि, मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्ग दूतों को भीजेगा, और वे उसके राज्य में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इकठा करेंगे, और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे, वहां रोना और दान्द पीसना होगा, उस समय धर्मी अपने पिता के स्वर्ग का राज्य में सूर्य की नाई चमकेंगे, जिसके कान हों वो सुन लें। पिर स्वर्ग का राज्य उस बड़े जाल के समान है, जो समुद्र में डाला गया, और हर प्रकार की मचलियों को समेट लाया, और जब भर गया, तो उसको किनारे पर खीच लाए, और बैठकर अच्छी अच्छी तो बरतनों में कठी की और निकम्मी फेंग दी। वहां रोना और दात पीसना होगा। क्या तुमने ये सब बाते समझी। उन्होंने उससे कहा, हाँ, उसने उनसे कहा। इसलिए हर एक शास्त्री जो स्वर्ग के राज्य का चेला बना है, उस ग्रहस्त के समान है, जो भंडार से नई और पुरानी वस्तुएं निकालता है। जब हीशू ये सब द्रिष्टांत कह चुका, तो वहां से चला गया। और अपने देश में आकर उनकी सभा में, उन्हें ऐसा उबदेश देने लगा, कि वो चकित होकर कहने लगे। इसको ये ज्यान और सामर्थ के काम कहां से मिले? क्या ये बढ़ई का बेटा नहीं? क्या इसकी माता का नाम मर्यम और इसके भाईयों का नाम याकूब, यूसुफ, शमान और यहुदा नहीं? क्या इसकी सब बहने हमारे बीच में नहीं रहती? फिर इसको ये सब कहां से मिल सो उन्होंने उसके कारण ठोकर खाई पर यीशु ने उनसे कहा भविश्य द्वक्ता अपने देश और अपने घर को छोड़ और कहीं निरादर नहीं होता और उसने वहां उनके अविश्वास के कारण सामर्थ के अनेक काम नहीं किये अध्याय 14 उस समय चोथाई देश के राजा हेरो देश ने यीशु की चर्चा सुनी और अपने सेवकों से कहा ये यहुना बाप्तिस्मा देने वाला है वो मरे हो में से जी उठा है इसलिए उससे सामर्थ के काम प्रकट होते हैं हेरो देश ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरो दियास के कारण युहना को पकड़ कर बांधा और जेल खाने में डाल दिया था क्योंकि युहना ने उससे कहा था इसको रखना तुझे उचित नहीं है और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वे उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे पर जब हेरो देश का जन्म दिन आया, तो हेरो द्यास की बेटी ने उच सब में नाच दिखा कर हेरो देश को खुश किया, इसलिए उसने शपत खा कर वचन दिया के जो कुछ तुम मांगेगे, मैं तुझे तूँगा वो अपने माता की उसकाई हुई बोली राजा दुखित हुआ, पर अपनी शपत के और साथ बैटने वालों के कारण आ गया दी और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहना का सिर कटवा दिया, उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मा के पास ले गई, और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया, और लड़की को दिया गया, वो उसको अपनी मा के पास ले गई उसके चेलों ने आकर उसकी लोथ को ले जाकर गार दिया और येशु को इसका समाचार दे दिया जब येशु ने ये सुना तो नाव पर चड़कर वहां से किसी सुनसान जगा एक आंत में चला गया लोग ये सुनकर नगर से पैदल उसके पीछे हो लिये उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया और उसने उनके बीमारों को चंगा किया जब सांच हुई तो उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा ये तो सुनसान जगे है और देर हो रही है लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए बोजन मोल लें येशु ने उनसे कहा उनका जाना आवशक नहीं तुम ही इन्हें खाने को दो उन्हों ने उससे कहा यहां हमारे पास पाँच रोटी और दो मचलियों को छोड़ और कुछ नहीं है उसने कहा उनको यहां मेरे पास लिया तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा और उन पाँच रोटियों और दो मचलियों को लिया और स्वग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को दी और चेलों ने लोगों को और सब खाकर त्रिप्त हो गए और उन्होंने बचे हुए डुकडों से भरी हुई बारे टोकरियां उठाई और खाने वाले स्थ्रियों और बालकों को छोड़ कर पांच हजार पुरुशों के अठकल थे और उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चड़ाया कि वो उससे पहले बार चले जाएं इतने में वो लोगों को विदा करते वो लोगों को विदा करके प्रार्थना करने अलग पहाड पर चड़ गया और सांच को अकेला था उस समय नाव जील के बीच लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि हवा सामने की थी और वो रात के चौथे पहर जील पर चलते हुए उनके पास आया चेले उसको जील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे वो भूत है और डर के मारे चिला उठे यीशु ने तु प्रभू यदि तु ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चल कर आने की आज्या दे उसने कहा आ तब पत्रस नाव पर से उतर कर यीशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा पर हवा को देखकर डर गया और जब दूबने लगा तो चिला कर कहा ए प्रभू मुझे बचा यीशु ने तुरंत हाग बढ़ा कर उसे धाम लिया और उससे कहा हे अलप विश्वासी तुने क्यों संदेह किया जब वे नाव पर चड़ गए तो हवा धम गए इस पर जो नाव पर थे उन्होंने उसे दंडवत करके कहा सच मुझ तू परमिश्वर का पुत्र है वे पार उतर कर गन्य सरत देश में पहुचे और वहा की लोगों ने उसे पहचान कर आसपास के सारे देश में कहला भीजा और सब बीमारों को उसके पास लाए और उससे बिनती करने लगे कि वो उन्हें अपने वस्त्र के आचल ही को छूने दे जितनों ने उसे चुआ वे चंगे ह अध्याय पंद्रह तब यरुशलेम से कितने फरीसी और शास्त्री यीशु के पास आकर कहने लगे तेरे चेले पुरियों की रीतियों को क्यों टालते हैं? वे बिना हाथ धोय रोटी खाते हैं? उसने उनको उत्तर दिया तुम भी अपनी रीतियों के कारण परमेश्वर की आज्या क्यों ठालते हो क्योंकि परमेश्वर ने कहा था अपने पिता और अपनी माता का आदर करना और जो कोई पिता या माता को बुरा कहे वो मार डाला जाए पर तुम कहते हो, यदि कोई अपने पिता या माता से कहे, जो कुछ तुझे मुझसे लाप पहुँच सकता था, वो परमेश्वर को अर्पित किया जा चुका है, तो वो अपने माता पिता का आदर न करे, सो तुमने अपनी रीतियों के कारण परमेश्वर का वचन टाल दिया हे कप्टियो, यशायाह ने तुमारे विशे में ये भविश्यद्वानी ठीक ही की है, ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं, पर उनका मन मुझसे दूर रहता है, और ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं, क्योंकि मनुश्यों की विधियों को धर्मों पदेश करके सि पर जो मनुश्य को अशुद्ध नहीं करता है, तब चेलो ने आकर उससे कहा, क्या तु जानता है कि फरीसियों ने ये वचन सुनकर ठोकर खाई हैं? उसने उत्तर दिया, हर पौधा जो मेरे स्वर्गिय पिता ने नहीं लगाया, उखाड़ा जाएगा, उनको जाने दो, वे अंधे मार्ग दिखाने वाले हैं, अंधा यदि अंधे को मार्ग दिखाए, तो दोनों गढ़े में गिर पड़ेंगे, ये सुनकर पतरस ने उससे क ये दृष्टांत हमें समझा दे, उसने कहा, क्या तुम भी अब तक ना समझ हो, क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुह में जाता, वो पेट में पड़ता है, और संडास में निकल जाता है, पर जो कुछ मुह से निकलता है, वो मन से निकलता है, और वही मनुष्य को अशुद् परन्तु हात बिना धोए भोजन करना मनुष्य को अशुद्ध नहीं करता। उसके चेलों ने आकर उससे बिनती कर कहा, इसे विदा कर, क्योंकि वो हमारे पीछे चलाती आती है। उसने उत्तर दिया, इसराइल के घराने की खोई हुई भेडों को छोड़, मैं किसी के पास नहीं भेजा गया। पर वह आई और उससे प्रणाम कर कहने लगी, हे प्रभू मेरे सहायता कर। उसने उत्तर दिया, लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना अच्छा नहीं। उसने कहा, सत्ते है प्रभू, पर कुत्ते भी वो चूर चार खाते हैं, जो उनके स्वामियों की मेच से गिरते हैं। इस पर हीशु ने उसको उत्तर देकर कहा, ह उसकी बेटी उसी घड़ी जंगी हो गई। यीशु वहां से चलकर गलील की झील के पास आया, और पहाड पर चलकर वहां बैठ गया। और एक बड़ी भीड, लंगडों, अंधों, गूंगों, तुंडों और बहुत औरों को लेकर उसके पास आई। और उन्हें उसके और अंधें देखते हैं, तो अचमभा करके इस्रायल के परमेश्वर की बढ़ाई की। यीशु ने अपने चेलों को बुला कर कहा, मुझे इस भीड पर तरस आता है, क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ हैं, और उनके पास कुछ खाने को नहीं है, मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता, कहीं ऐसा नहों कि मार्ग में ठक कर रह जाए। चेलों ने उससे कहा, हमें इस चंगल में कहां से इतनी रोटिया मिलेगी, कि हम इतनी बड़ी भीड को त्रिप्त कर सकें। यीशु ने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं। उन्होंने कहा, साथ और थोड़ी सी छोटी मचलिया। तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी, और उन साथ रोटियों और मचलियों को ले, धन्यवाद करके तोड़ा, और अपने चेलों को देता गया, और चेले लोगों को। सो सब खा कर त्रिप्थ हो गए, और बचे हुए टुकणों से भरे हुए साथ तोकरे उठाए, और खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़ चार हजार पुरुष थे, तब वो भीड को फिदा कर नाव पर चड़ गया, और मगदन देश के सिवानों में आया। अध्याई सोलह पर भेद बता सकते हो, पर समयों के चिन्हों का भेद नहीं बता सकते। इस युक के बुरे और व्यभिचारी लोग चिन ढूंडते हैं, पर यूनुस के चिन को छोड़, कोई और चिन उन्हें न दिया जाएगा। और वो उन्हें छोड़कर चला गया। चेले पार जाते समय, रोटी लेना भूल गए थे। यीशू ने उनसे कहा, देखो फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना। वे आपस में विचार करने लगे, हम तो रोटी नहीं लाए। ये जानकर घीशू ने उनसे कहा, हे अल्प विश्वासियों तुम आपस में क्यूं विचार करते हो, कि हमारे पास रोटी नहीं, क्या तुम अब तक नहीं समझे, क्या उन पांच हजार की पांच रोटी नहीं करते, और ना ये कि कितनी टोकरियां उठाई थी, और ना उन चार हजार की साथ रोटी, और ना ये कि कितने टोकरे उठाए गए थे, तुम क्यूं नहीं समझते, कि मैंने तुम से रोटियों के विशे में नहीं कहा, फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहन तब उनकी समझ में आया कि उसने रोटी के खमीर से नहीं, पर फरीसियों और सदूकियों की शिक्षा से चौकस रहने को कहा था येशु कैसरिया फिलिप्पी के देश में आकर अपने चेलों से पूछने लगा लोग मनुश्य के पुत्र को क्या कहते हैं? उन्होंने कहा, कितने तो योहन बबतिस्मा देने वाले कहते हैं, और कितने एलिया और कितने इर्मिया या भविश द्वक्ताओं में से कोई एक कहते हैं? उसने उनसे पूछा, परन्तु तुम मुझे क्या कहते हो? शमावन पत्रस ने उत्तर दिया, तु जीवते परमेश्वर का पुत्र मसी है, यीशु ने उसको उत्तर दिया, हे शमावन योना के पुत्र तु धन्य है, क्योंकि मास और लोहुने नहीं, परन्तु मेरे पिता ने, जो स्वर्ग में हैं, ये बात तुझ पर प्रकट की है, और मैं भी तुझ से कहता हूँ, तु पत्रस है, और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा, और अधुलोक के फाटक उस पर प्रबल न होंगे, मैं तुझे स्वर्ग के राज्य की कुंजिया दूंगा, और जो कुछ तु पृत्वी पर बांधेगा, वो स्वर्ग में खुलेगा, तब उसने चेलों को चिताया कि किसी से न कहना कि मैं मसीख हूँ, उस समय से येशु अपने चेलों को बताने लगा कि अवश्य है कि मैं यरुशलेम को जाऊं और पुर्नियों और महायाज को और शास्त्रियों के हाथ से बहुत दुख उठाऊं और मार डाल जाऊं और तीसरे दिन जी उठों, इस पर पतरस उसे अलग ले जाकर चड़कने लगा, हे प्रभु परमेश्वर न करे, तुझ पर ऐसा कभी न होगा, उसने फिरकर पतरस से कहा, हे शैतान मेरे सामने से दूर हो, तू मेरे लिए ठोकर का कारण है, क्योंकि तू इनकार करे, और अपना क्रूस उठाए, और मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे, वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा, वो उसे बचाएगा, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राक्त करे, और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा या मनुष्य अपने प्राण के बदले में क्या देगा मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्ग दूतों के साथ अपने पिता की महिमा में आएगा और उस समय वो हर एक को उसके कामों के अनुसार प्रतिफल देगा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं, उनमें से कितने ऐसे हैं कि जब तक मनुष्य के पुत्र को उसके राज्य में आते हुए न देख लें, तब तक मृत्यू का स्वाद कभी ना चकेंगे। छै दिन के बाद येशू ने पतरस और याकूब और उसके भाई युहन्ना को साथ लिया और उन्हें एकांत में किसी उचे पहाड पर ले गया और उनके सामने उसका रूपांतर हुआ और उसका मू सूर्य की नाई चमका और उसका वस्त्र जियोती की नाई उजला हो गया। हे प्रभु हमारा यहां रहना अच्छा है इच्छा हो तो यहां तीन मंडब बनाओ एक तेरे लिए एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए वो बोल ही रहा था कि देखो एक उजले बादल ने उन्हें चा लिया और देखो उस बादल में से यह शब्द निकला यह मेरा प्रेव कुद्रे जिससे मैं प्रसंद हूँ इसकी सुनो चेले यह सुनकर मुह के बल गिर गए और अत्यांत डर गए यीशु ने पास आकर उन्हें चुआ और कहा उठो डरो मत तब उन्होंने अपनी आँखें उठा कर यीशु को छोड और किसी को न देखा जब वे पहार से उतर रहे थे तब यीशु ने उन्हें ये आग्या दी जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुँ में से नजी उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है किसी से न कहना और उसके चेलों ने उससे पूछा फिर शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना अवश्य है उसने उतर दिया एलिया तो आएगा और सब कुछ सुधारेगा परंतु मैं तुम से कहता हूँ कि एलिया आ चुका और उन्होंने उसे नहीं पहचाना परन्तु जैसा चाहा वैसा ही उसके साथ किया इसी रीती से मनुष्य का पुत्र भी उनके हाथ से दुख उठाएगा तब चेलो ने समझा कि उसने हम से युहन्ना बबतिस्मा देने वाले के विशय में कहा है जब वे भीड के पास पहुँचे तो एक मनुष्य उसके पास आया और घुटने टेक कर कहने लगा हे प्रभू मेरे पुत्र पर दया करे क्योंकि उसको मिर्गी आती है और वो बहुत दुख उठाता है और बार बार आग में वो पानी में गिर पड़ता है मैं उसको तेरे चेलो के पास लाया था पर वो उसे अच्छा नहीं कर सके यीशू ने उत्तर दिया हे अविश्वासी और हटीले लोगो मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूँगा कब तक तुम्हारी सभूँगा उसे यहां मेरे पास लाओ तब यीशू ने उसे घुड़का और दुश्टात्मा उसमें से निकल गया और लड़का उसी घड़ी अच्छा हो गया तब चेलो ने एकांत में यीशू के पास आकर कहा हम में से क्यों नहीं निकाल सके उसने उनसे कहा तुम्हारे विश्वास की घटी के कारण क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो तो इस पहार से कह सकोगे कि यहां से सरक कर वहां चला जा तो वो चला जाएगा और कोई बात तुम्हारे लिए अन्होनी न होगी जब वे गलील में थे तो यीशु ने उनसे कहा मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा और वे उसे मार डालेगे और वो तीसरे दिन जी उठेगा इस पर वे बहुत उदास हुए जब वे कफर नहूम में पहुचे तो मंदिर के लिए कर लेने वालों ने पत्रस के पास आकर पूछा क्या तुम्हारा गुरू मंदिर का कर नहीं देता उसने कहा हाँ देता तो है जब वो घर में आया तो यीशु ने उसके पूछने से पहले उससे कहा हे शमोन तु क्या समझता है पृत्वी के राजा महसूल या कर किन से लेते हैं अपने पुत्रों से या परायों से पत्रस ने उनसे कहा परायों से यीशु ने उससे कहा तो फुत्र बच गए तो भी इसलिए कि हम उने ठोकर ना खिलाए तु जील के किनारे जाकर बंसी डाल और जो मचली पहले निकले उसे ले और उसका मूँ खोलने पर तुझे एक सिक्का मिलेगा उसी को लेकर मेरे और अपने बदले उन्हें दे देना अध्याय 18 उसी घड़ी चेले यीशू के पास आकर पूछने लगे स्वर्ग के राज्य में बड़ा कौन है? इस पर उसने एक बालक को पास बुलाकर उनके बीच में खड़ा किया और कहा मैं तुम से सच कहता हूँ यदि तुम न फिरो और बालकों के समान न बनो तो स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने नहीं पाऊगी जो कोई अपने आपको इस बालक के समान छोटा करेगा वो स्वर्ग के राज्य में बड़ा होगा और जो कोई मेरे नाम से एक ऐसे बालक को ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है पर जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं एक को ठोकर खिलाए उसके लिए भला होता कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाता और वो गेहरे समुद्र में डुबोया जाता ठोकरों के कारण संसार पर हाए ठोकरों का लगना तो अवश्य है पर हाए उस मनुष्य पर जिसके द्वारा ठोकर लगती है यदि तेरा हाथ या तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए तो काट कर फेंक दे तुंडा या लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ या दो पाउं रहते हुए तु अनन्त आग में डाला जाए और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर फेंक दे काना होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो आँख रहते हुए तु नरक के आग में डाला जाए देखो तुम इन छोटों में से किसी को तुछ न जानना क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ स्वर्ग में उनके दूत मेरे स्वर्गिय पिता का मुह सदा देखते हैं तुम क्या समझते हो यदि किसी मनुष्य की सौ भेडे हो और उनमें से एक भटक जाए तो क्या निनानवे को छोड़ कर और पहाडों पर जाकर उस भटकी हुई को न धूंडेगा और यदि ऐसा हो कि उसे पाए तो मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो उन निनानवे भेडों के लिए जो भटकी नहीं थी इतना आनंद नहीं करेगा जितना की इस भेड के लिए करेगा ऐसा ही तुमारे पिता की जो स्वर्ग में हैं ये इच्छा नहीं की इन छोटों में से एक भी नाश हो यदि तेरा भाई तेरा अपराद करे तो जा और अकेले में बातचीत करके उसे समझा यदि वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया और यदि वो ना सुने तो और एक दो जन को अपने साथ ले जा कि हर एक बात दो या तीन गवाहों के मुह से ठहराई जाए यदि वो उनकी भी न माने तो कलीसिया से कह दे परन्तु यदि वो कलीसिया की भी न माने तो तू उसे अन्य जाती और मैसूल लेने वाले के समान जान मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कुछ तुम पृत्वी पर बांधोगे वो स्वर्ग में बंदेगा और जो कुछ तुम पृत्वी पर खोलोगे वो स्वर्ग में खुलेगा फिर मैं तुमसे कहता हूँ यदि तुम में से दो जन पृत्वी पर किसी बात के लिए जिसे वे मांगे एक मन के हो तो वो मेरे पिता की ओर से जो स्वर्ग में हैं उनके लिए हो जाएगी क्यूंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इकठे होते हैं वहां मैं उनकी बीच में होता हूँ तब पत्रस ने पास आकर उससे कहा हे प्रभु यदि मेरा भाई अपरात करता रहे तो मैं कितनी बार उसे शमा करूँ क्या साथ बार तक? हीशु ने उससे कहा मैं तुझसे ये नहीं कहता कि साथ बार वरन साथ बार के सत्तर गुने तक इसलिए स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा जब वो लेखा लेने लगा तो एक जन उसके सामने लाया गया जो दस हजार तोड़े का रिनी था जब चुकाने को उसके पास कुछ न था तो उसके स्वामी ने कहा ये और इसकी पतनी और लड़के वाले और जो कुछ इसका है सब बेचा जाए और वो कर्ज चुका दिया जाए इस पर उस दास ने गिरकर उसे प्रणाम किया और कहा हे स्वामी धीरजधर मैं सब कुछ भर दूँगा तब उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया और उसका रिन ख्षमा किया परन्तु जब वो दास बाहर निकला तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला जो उसके सौ दिनार धारता था उसने उसे पकड़ कर उसका गला घोंटा और कहा जो कुछ तेरे उपर रिन है भर दे इस पर उसका संगी दास गिरकर उससे विनती करने लगा धीरजधर मैं सब भर दूँगा उसने न माना परंतु जाकर उसे बंदी ग्रह में डाल दिया कि जब तक कर्ज भर न दे तब तक महीं रहे उसके संगी दास ये जो हुआ था देखकर बहुत उदास हुए और जाकर अपने स्वामी को पूरा हाल बता दिया तब उसके स्वामी ने उसको बुला कर उससे कहा ए दुश्दास तुने जो मुझसे विंती की तो मैंने तो तेरा वो पूरा कर्ज क्षमा किया सो जैसा मैंने तुझ पर दया की वैसी ही क्या तुझे भी अपने संगी दास पर दया करना नहीं चाहिए था और उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उसे दंड देने वालों के हाथ में सौप दिया कि जब तक वो सब कर्ज भर न दे तब तक उनके हाथ में रहे इसी प्रकार यदि तुम्मे से हर एक अपने भाई को मन से ख्षमा न करे तो मेरा पिता जो स्वर्ग में है तुमसे भी वैसा ही करेगा अध्याय उन्निस जब येशू ये बातें कह चुका तो गलील से चला गया और यहूदिया के देश में यर्दन के पार आया और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और उसने उन्हें वहां चंगा किया तब फरीसी उसकी परीक्षा करने के लिए पास आकर कहने लगे क्या हरे कारन से अपनी बतनी को त्यागना उजी थे उसने उत्तर दिया क्या तुमने नहीं पड़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने आरंब से नर और नारी बना कर कहा इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पतनी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे सो वे अब दो नहीं परन्तु एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वन ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे उन्हों ने उससे कहा फिर मूसा ने क्यों यह ठहराया कि त्याग पत्र दे कर उसे छोड़ दे उसने उनसे कहा मूसा ने तुमारे मन की कठोरता के कारण तुम्हें अपनी अपनी पत्नी को छोड़ देने की आग्या दी परन्तु आरंब से ऐसा नहीं था और तुमसे कहता हूं जो कोई व्यभिचार को छोड़ और किसी कारण से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से विवाह करे वो व्यभिचार करता है और जो उस छोड़ी हुई से विवाह करे वो भी व्यभिचार करता है चेलो ने उससे कहा यदि पुरुष का इस तरी के साथ ऐसा संबन है तो विवाह करना अच्छा नहीं उसने उनसे कहा सब ये वचन ग्रहन नहीं कर सकते केवल वे जिनको ये दान दिया गया है क्योंकि कुछ नपुनसक ऐसे है जो माता के गर्ब ही से ऐसे जन में और कुछ नपुनसक ऐसे है जिन्हें मनुष्य ने नपुनसक बनाया और कुछ नपुनसक ऐसे है जिन्होंने स्वर्ग के राज्य के लिए अपने आपको नपुनसक बनाया है जो इसको ग्रहन कर सकता है वो ग्रहन करे तब लोग बालकों को उसके पास लाए कि वो उन पर हाथ रखे और प्रार्थना करे पर चेलों ने उन्हें डाटा यीशु ने कहा बालकों को मेरे पास आने दो उन्हें मना न करो, क्योंकि स्वार्क का राज्य ऐसों ही का है और वो उन पर हाथ रख कर वहां से चला गया और देखो, एक मनुष्य ने पास आकर उससे कहा हे गुरू, मैं कौन सा भला काम करो की अनन्त जीवन पाऊं? उसने उससे कहा तू मुझसे भलाई के विशय में क्यूं पूछता है? भला तो एक ही है पर यदि तू जीवन में प्रवेश करना चाहता है, तो आज्याओं को माना कर उसने उससे कहा कौन सी आज्याएं? येशु ने कहा ये की हत्या न करना, फेविचार न करना, चोरी न करना, जूटी गवाई न देना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, और अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रखना उस जवान ने उससे कहा इन सबको तो मैंने माना है, अब मुझ में किस बात की घटी है? येशु ने उससे कहा यदि तू सिद्ध होना चाहता है, तो जा अपना माल बेचकर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले परन्तु वो जवान ये बात सुन उदास होकर चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था, तब येशु ने अपने चेलों से कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि धन्वान का स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करना कठिन है, फिर तुमसे कहता हूँ, कि परमेश्वर के राज्य में धन्वान के प्रवेश करने से, उंट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है ये सुनकर चेलों ने बहुत जकित होकर कहा फिर किसका उधार हो सकता है? येशु ने उनकी ओर देख कर कहा मनुश्यों से तो ये नहीं हो सकता परन्तु परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है इस पर पत्रस ने उससे कहा देख हम तो सब कुछ छोड़ कर तेरे पीछे हो लिये हैं तो हमें क्या मिलेगा? येशु ने उनसे कहा मैं तुम से सच कहता हूँ नई उत्पत्ती में जब मनुश्य का पुत्र अपनी महिमा के सिंगहासन पर बैठेगा तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिये हो बारह सिंगहासनों पर बैठकर इसराइल के बारह गोत्रों का न्याय करोगे और जिस किसी ने घरों या भाईयों या बहनों या पिता या माता या लड़के वालों या खेतों को मेरे नाम के लिए छोड़ दिया है उसको सौ गुना मिलेगा और वो अनंत जीवन का अधिकारी होगा परन्तु बहुतेरे जो पहले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं पहले होंगे अध्याय बीस स्वर्ग का राज्य किसी ग्रहस्त के समान है जो सवेरे निकला कि अपनी दाख की बारी में मजदूरों को लगाए और उसने मजदूरों को एक दिनार रोज पर ठहरा कर उन्हें अपनी दाख की बारी में भेजा फिर पहर एक दिन चड़े निकल कर और अनेकों को बाजार में बेकार खड़े देखकर उनसे कहा तुम भी दाख की बारी में जाओ और जो कुछ ठीक है तुम्हें दूंगा सो वे भी गए फिर उसने दूसरे और तीसरे पहर के निकट निकल कर वैसा ही किया और एक घंटा दिन रहे फिर निकल कर औरों को खड़े पाया और उनसे कहा तुम क्यूं यहां दिन भर बेकार खड़े रहे उन्होंने उससे कहा इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी पर नहीं लगाया उसने उनसे कहा तुम भी दाक की बारी में जाओ सांज को दाक की बारी के स्वामी ने अपने भंडारी से कहा मजदूरों को बुला कर पिछलों से लेकर पहलों तक उन्हें मजदूरी दे दे सो जब वे आए जो घंटा भर दिन रहे लगाये गए थे तो उन्हें एक एक दिनार मिला जो पहले आये उन्होंने ये समझा कि हमें अधिक मिलेगा परन्तु उन्हें भी एक ही एक दिनार मिला जब मिला तो वे ग्रिहस्त पर कुड़कुडा कर कहने लगे इन पिछलों ने एक ही घंटा काम किया और तूने हमारे बराबर कर दिया जिनोंने दिन भर का भार उठाया और धूप सही उसने उन्हें से एक को उत्तर दिया हे मित्र मैं तुझसे कुछ अन्याय नहीं करता क्या तूने मुझसे एक दिनार न ठहराया था जो तेरा है उठाले और चला जा मेरी इच्छा ये है कि जितना तुझे उतना ही इस पिछले को भी दूँ क्या उचित नहीं कि मैं अपने माल से जो चाहूं सो करूँ क्या तु मेरे भले होने के कारण बुरी दृष्टी से देखता है इसी रीती से जो पिछले हैं वे पहले होंगे और जो पहले है वे पिछले होंगे येशू यरूशलेम को जाते हुए बारह चेलों को एकांत में ले गया और मार्ग में उनसे कहने लगा देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और मनुष्य का पुत्र महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे और उसको अन्य जातियों के हाथ सौपेंगे कि वे उसे ठटों में उड़ाएं और कोडे मारें और क्रूस पर चड़ाएं और वो तीसरे दिन जिलाया जाएगा तब जबदी के पुत्रों की माता ने अपने पुत्रों के साथ उसके पास आकर प्रणाम किया और वो उससे कुछ मांगने लगी उसने उससे कहा तू क्या चाहती है? वो उससे बोली ये कहे कि मेरे ये दो पुत्र तेरे राजे में एक तेरे दाहिने और एक तेरे बाई बैठे जीशो ने उत्तर दिया तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या तुम पी सकते हो? उन्होंने उससे कहा पी सकते हैं? उसने उनसे कहा तुम मेरा कटोरा तो पियोगे पर अपने दाहिने बाएं किसी को बेठाना मेरा काम नहीं पर जिनके लिए मेरे पिता की ओर से तयार किया गया उन्हीं के लिए है ये सुनकर परन्तु तुम्में ऐसा न होगा, जो कोई तुम्में बड़ा होना चाहे, वो तुम्हारा सेवक बने, और जो तुम्में प्रधान होना चाहे, वो तुम्हारा दास बने, जैसे की मनुष्य का पुत्र, वो इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए, परन्तु इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे जब वे यरीहु से निकल रहे थे तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और देखो दो अंधे जो सड़क के किनारे बैठे थे ये सुनकर कि येशु जा रहा है पुकार कर कहने लगे लोगों ने उन्हें डाटा के चुप रहें पर वे और भी चिला कर बोले है प्रभू दाऊद की संतान हम पर दया कर येशु ने खड़े होकर उन्हें बुलाया और कहा तुम क्या चाहते हो कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्हों ने उससे कहा ये प्रभू ये के हमारी आँखें खुल जाएं येशु ने तरस खाकर उनकी आँखें चुई और वे तुरंद देखने लगे और उसके पीछे हो लिए अध्याय इक्केस जब वे यरुशलेम के निकट पहुँचे और जैतून पहाड़ पर बैद फगे के पास आए तो येशु ने दो चेलों को ये कहकर भेजा अपने सामने के गाओं में जाओ, वहाँ पहुँचते ही एक गधी बंदी हुई और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ, यदि तुमसे कोई कुछ कहे तो कहो प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वो तुरंत उन्हें भेज देगा ये इसलिए हुआ कि जो वचन भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो सियोन की बेटी से कहो, देख तेरा राजा तेरे पास आता है, वो नम्र है और गदहे पर बैठा है, वरन लादू के बच्चे पर चेलों ने जाकर जैसा हीश्य ने उनसे कहा था, वैसा ही किया और गदही और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वो उन पर बैठ गया, और बहुतेरे लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में विछाएं, और और लोगों ने पेडों से डालियां काट कर मार्ग में विछाएं, और जो भीड आगे आगे जाती और पीछ पिछे पीखे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी दाउद की संतान को होशाना धन्य है वो जो प्रभु के नाम से आता है आकाश में होशाना जब उसने यरुशलेम में प्रवेश किया तो सारे नगर में हलचल मच गई और लोग कहने लगे ये कौन है लोगों ने कहा य अविश्य द्रक्ता येशु है। परंतु जब महायाजकों और शास्त्रियों ने इन अध्भुत कामों को जो उसने किये और लड़कों को मंदिर में दाउत की संतान को होशाना पुकारते हुए देखा तो क्रोधित होकर उससे कहने लगे क्या तु सुनता है कि ये क्या कहते हैं। येशु ने उनसे कहा। हाँ क्या तुमने ये कभी नहीं पड़ा कि बालकों और दूद पीते बच्चों के भूँ से तुने इस तुती सिद्ध कराई। तब वो उन्हें छोड़कर नगर के बाहर बैत नियाह को गया और वहां रात बिताई। भोर को जब वो नगर को लोट रहा था तो उसे सूख लगी और अंजीर का एक पेड़ सड़क के किनारे देखकर वो उसके पास गया और पत्तों को छोड़ उसमें और कुछ न पाकर उससे कहा अब से तुझ में फिर कभी फलना लगे और अंजीर का पेड़ तुरंत सूख गया ये देखकर चेलों ने अचंभा किया और कह ये अंजीर का पेड़ क्यों कर तुरंत सूख गया ये शू ने उनको उत्तर दिया मैं तुम से सच कहता हूँ यदि तुम विश्वास रखो और संदेह न करो तो न केवल ये करोगे जो इस अंजीर के पेड़ से किया गया है परन्तु यदि इस पहाड से भी कहोगे कि उख और समुद्र में जा पड़ तो ये हो जाएगा और जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे वो सब तुमको मिलेगा वो मंदिर में जाकर उपदेश कर रहा था कि महायाजकों और लोगों के पुर्णियों ने उसके पास आकर पूछा तु ये काम किस अध इश्व ने उनको उत्तर दिया मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ यदि वो मुझे बतलाओगे तो मैं भी तुमें बताऊंगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ यूहन्ना का बबतिस्मा कहां से था स्वर्ग की ओर से या मनुश्यों की ओर से था तब वे आपस मे विवाद करने लगे यदि हम कहें सोर की ओर से तो वो हमसे कहेगा फिर तुम ने उसकी प्रतिती क्यों ना की और यदि कहें मनुश्य की ओर से तो हमें भीड का डर है क्योंकि वे सव यहन्ना को भाविश्य दुखता जानते हैं सो उन्होंने यीश्यों को उत्तर दिया हम नहीं जानते उसने भी उनसे कहा तो मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ तुम क्या समझते हो किसी मनुश्य के दो पुत्र थे उसने पहले के पास जाकर कहा हे पुत्र आज दाक की बारी में काम कर उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जाओंगा, परंतु पीछे पच्टा कर गया फिर दूसरे के पास जाकर ऐसा ही कहा, उसने उत्तर दिया, जी हाँ, जाता हूँ, परंतु नहीं गया इन दोनों में से किसने पिता की इच्छा पूरी की? उन्होंने कहा, पहले ने येशो ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, महसूल लेने वाले और वेश्या तुमसे पहले परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करते हैं, क्योंकि युहन्ना धर्म के मार्ग से तुम्हारे पास आया, और तुमने उसकी प्रतीती न की, पर महसूल लेने वालों और वेश्याओं ने उसकी प्रतीती की, और तुम ये देखकर पीछे भी न पच्छताए, कि उसकी प्रतीती कर लेतें, एक और दृष्टांत सुनो, एक ग्रिहस्त था, जिसने दाक की बारी लगाई, और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा, और उसमें रस का कुंड खोदा और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठीका देकर परदेश चला गया, जब फल का समय निकट आया, तो उसने अपने दासों को उसका फल लेने के लिए किसानों के पास भेजा, पर किसानों ने उसके दासों को पकड़ कर किसी को पीटा और किसी को मार डाला, और किसी को पत्थर वाह किया, फिर उसने और दासों को भेजा, जो पहिलों से अधिक थे, और उन्होंने उनसे भी वैसा ही किया, अंत में उसने अपने पुत्र को उनके पास ये कहकर भेजा, कि वे मेरे पुत्र का आदर करेंगे, परंतु किसानों ने पुत्र को देखकर आपस में कहा, ये तो वारिस है, आओ उसे मार डालें, और उसकी मिरास ले लें, और उन्होंने उसे पकड़ा, और दाक की बारी से बाहर निकाल कर मार डाला, इसलिए जब दाक की बारी का स्वामी आएगा तो, उन किसानों के साथ क्या करेगा? उन्होंने उसे कहा, वो उन बुरे लोगों को बुरी रीती से नाश करेगा, और दाक की बारी का ठीका अन्य किसानों को देगा, जो समय पर उसे फल दिया करेंगे। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि परमेश्वर का राज्य तुमसे ले लिया जाएगा, और ऐसी जाती को जो उसका फल लाए दिया जाएगा, जो इस पत्थर पर गिरेगा, वो चकना चूर हो जाएगा, और जिस पर ये गिरेगा, उसको पीस डालेगा। महायाजक और फरीसी उसके द्रिष्टानतों को सुनकर समझ गए, कि वो उनके विशे में कहता है, और उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, परंतु लोगों से डर गए, क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता मानते थे। अध्याय बाइस इस पर येशु फिर उनसे द्रिष्टानतों में कहने लगा, स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है, जिसने अपने पुत्र का विवाह किया, और उसने अपने दासों को भीजा, कि नेवता हारियों को विवाह के भोज में बुलाएं, परंतु उन्होंने आना न चाहा, फिर उसने और दासों को ये कहकर भीजा, कि नेवता हारियों से कहो, देखो मैं भोज तयार कर चुका हूँ, और मेरे बैल और पले हुए पशु मारे गए हैं, और सब कुछ तयार है, विवाह के भोज में आओ, परंतु वे उपेक्षा करके चल दिये, कोई अपने खेत को, कोई अपने व्यपार को, औरों ने जो बच रहे थे, उसके दासों को पकड़ कर उनका अनादर किया और मार डाला, राजा ने क्रूद किया, और अपनी सेना भेज कर उन हत्यारों का नाश किया, और उनके नगर को फूँक दिया, तब उसने अपने दासों से कहा, विवाह का भोज तो तयार है, परन्तु नेवता हारी योग्य नहीं ठहरे, इसलिए चौराहों में जाओ, और जितने लोग तुम्हें मिले, सब को विवाह के भोज में बुला लाओ, सो उन दासों ने सडकों पर जाकर क्या बुरे, क्या भले, जितने मिले, सब को इकठे किया, और विवाह का घर जेवन हारों से भर गया, जब राजा जेवन हारों को देखने को भीतर आया तो उसने वहाँ एक मनुश्य को देखा जो विवाह का वस्त्र नहीं पहने था उसने उससे पूछा हे मित्र, तू विवाह का वस्त्र पहने बिना यहां क्यूं आ गया? उसका मुह बंध हो गया तब राजा ने सेवकों से कहा इसके हाथ पाउं बांध कर उसे बाहर अंधिहारे में डाल दो वहां रोना और दाथ पीसना होगा क्यूंकि बुलाए हुए तो बहुत परंतु चुने हुए थोड़े हैं तब फरीसियों ने जाकर आपस में विचार किया कि उसको किस प्रकार बातों में फसाए सो उन्होंने अपने चेलों को हे रोदियों के साथ उसके पास ये कहने को भेजा हे गुरू हम जानते हैं कि तू सच्चा है और परमेश्वर का मार्ग सच्चा इसे सिखाता है और किसी की परवाह नहीं करता क्योंकि तू मनुशों का मुढ देखकर बाते नहीं करता इसलिए हमें बता तू क्या समझता है कैसर को कर देना उचीत है कि नहीं येश्यों ने उनकी दुष्टता जानकर कहा हे कपटियों मुझे क्यू परखते हो करका सिक्का मुझे दिखाओ तब वे उसके पास एक दिनार ले आए उसने उनसे पूछा ये मुर्ती और नाम किसका है उन्होंने उससे कहा कैसर का तब उसने उनसे कहा जो कैसर का है वो कैसर को और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो ये सुनकर उन्होंने अचंभा किया और उसे छोड़ कर चले गए उसी दिन सदूकी जो कहते हैं कि मरे हुआं का पुनरुथान है ही नहीं उसके पास आए और उससे पूछा हे गुरू, मुसा ने कहा था कि यदि कोई बिना संतान मर जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी से विवाह करके अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे अब हमारे यहां साथ भाई थे पहला विवाह करके मर गया और संतान ना होने के कारण अपनी पत्नी को अपने भाई के लिए छोड़ गया इसी प्रकार दूसरे और तीसरे ने भी किया और सातों तक यही हुआ सब के बाद वो इस्तरी भी मर गई सो जी उठने पर वो उन सातों में से किसकी पत्नी होगी क्योंकि ही वो सबकी पत्नी हो चुकी थी येशु ने उन्हें उत्तर दिया तुम पवित्र शास्त्र और परमेश्वर की सामर्थ नहीं जानते इस कारण भूल में पड़ गए हो क्योंकि जी उठने पर विवाह शादी न होगी परंतु वे स्वर्ग में परमेश्वर के दूतों की नाई होंगे मरे हुँ के जी उठने के विशय में क्या तुमने ये वचन नहीं पड़ा जो परमेश्वर ने तुम से कहा कि मैं इबराहिम का परमेश्वर और इस हाग का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ वो तो मरे हुँ का नहीं परंतु जीवतों का परमेश्वर है ये सुनकर लोग उसके उपदेश से चकित हुए जब फरीशियों ने सुना कि उसने सदूकियों का मुह बंद कर दिया, तो वो इकठे हुए, और उन में से एक व्यवस्थापक ने परखने के लिए उससे पूछा, उसने उससे कहा, तू परमेश्वर अपने, प्रभू से अपने सारे मन और अपने सारे प्राण और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख, बड़ी और मुख्य आज्या तो यही है, और उसी के समान ये दूसरी भी है, कि तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख, ये ही दो आज्याएं, सारी विवस्था और भविश्य द्वक्ताओं का आधार है। जब फरीसी इकठे थे, तो येश्यू ने उनसे पूछा, मसीह के विशे में तुम क्या समझते हो, वो किसकी संतान है। उन्होंने उससे कहा, दाउद की। उसने उनसे पूछा, तो पूछने मेरे प्रभु से कहा, मेरे दहीने बैठ, जब तक की मैं तेरे बैरीयों को तेरे पाव के नीचे न कर दूँ। भला जब दाउद उससे प्रभु कहता है, तो वो उसका पुत्र क्यों कर ठेह रा। उसके उत्तर में कोई भी एक बात ना कह सका, पर उस दिन से किसी को फिर से उससे कुछ पूछने का हियाव ना हुआ। शास्त्री और फरीसी मूसा की गद्धी पर बैठे हैं, इसलिए वे तुम से जो कुछ कहें, वो करना और मानना, परन्तु उनके से काम मत करना, क्योंकि वे कहते तो हैं, पर करते नहीं। वे एक ऐसे भारी बोज को जिसका उठाना कठिन है, बांध कर मनुश्यों के कंधों पर रखते हैं। परन्तु आप उन्हें अपनी उंगली से भी सरकाना नहीं चाहते, वे अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते हैं, वे अपने तावीजों को चोड़ा करते और अपने वस्त्रों की कोरें बढ़ाते हैं। जेवनारों में मुख्य मुख्य जगहें और सभा में मुख्य मुख्य आसन और बाजारों में नमस्कार और मनुश्यों में रब्बी कहलाना उन्हें भाता है, परन्तु तुम रब्बी ना कहलाना, क्योंकि तुम्हारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो। और पृत्वी पर किसी को अपना पिता न कहना, क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है, जो स्वर्ग में है, और स्वामी भी न कहलाना, क्योंकि तुम्हारा एक ही स्वामी है, अर्थात मसीह, जो तुम में बड़ा हो, वो तुम्हारा सेवक बने, जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा हे कप्ती शास्त्रियों और फरीस्यों तुम पर हाए तुम मनुश्यों के विरोध में स्वर्ग के राज्य का द्वार बंद करते हो न तो आप ही उसमें प्रवेश करते हो और न उसमें प्रवेश करने वालों को प्रवेश करने देते हो हे कप्टी शास्त्रियों और फरीस्यों तुम पर हाए तुम एक जन को अपने मत में लाने के लिए सारे जल और थल में फिरते हो और जब वो मत में आ जाता है तो उसे अपने से दूना नर्किय बना देते हो हे अंधे अगवो तुम पर हाए जो कहते हो कि यदि कोई मंदिर की शपत खाए तो कुछ नहीं परन्तु यदि कोई मंदिर के सोने की सौगंद खाए तो उससे बंद जाएगा हे मुर्खो और अंधो कौन बड़ा है सोना या मंदिर जिससे सोना पवित्र होता है फिर कहते हो यदि कोई वेदी की शपत खाए तो कुछ नहीं परन्तु जो भेट उसपर है यदि कोई उसकी शपत खाए तो बंद जाएगा हे अंधो कौन बड़ा है भेंट या वेदी जिससे भेंट पवित्र होती है इसलिए जो वेदी की शपत खाता है वो उसकी और जो कुछ उसपर है उसकी भी शपत खाता है और जो मंदिर की शपत खाता है वो उसकी और उसमें रहने वालों की भी शपत खाता है और जो स्वर्ग की शपत खाता है वो परमेश्वर के सिंगहासन की और उस पर बैठने वाले की भी शपत खाता है हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए तुम पोदीने और सौफ जीरे का दस्वा अंश देते हो परंतु तुमने व्यवस्था की गंभीर बातों को अर्थात, न्याय, दया और विश्वास को छोड़ दिया है चाहिए था कि तुम इन्हें भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते हे अंधे अगवो, तुम मच्छड को तो छान डालते हो, परंतु उट को निगल जाते हो हे कप्टी शास्त्री और फरीस्यों तुम पर हाए, तुम कटोरे और थाली को उपर उपर से तो माझते हो परंतु वे भीतर, अंधेर और असैयम से भरे हुए है हे अंधे फरीसी, पहले कटोरे और थाली को भीतर से माझ, कि वे बाहर से भी स्वच हो हे कप्टी शास्त्री और फरीस्यों तुम पर हाए, तुम चूना फिरी हुई कबरों के समान हो जो उपर से तो सुन्दर दिखाई देती है, परंतु भीतर, मुर्दों की हड्डियों और सब प्रकार की मलिंता से भरी है इसी रीती से तुम भी उपर से मनुष्यों को धर्मी दिखाई देते हो परंतु भीतर, कपट और अधर्म से भरे हुए हो हे कप्टी शास्त्रियों और फरीस्यों तुम पर हाए तुम भविश्य द्वकताओं की कबरें समारते और धर्मियों की कबरें बनाते हो और कहते हो कि यदि हम अपने बाप दादों के दिनों में होते तो भविश्य द्वकताओं की हत्या में उनके साजी न होते इससे तो तुम अपने परहाप ही गवाई देते हो, कि तुम भविश्य द्वकताओं के घातकों की संतान हो, सो तुम अपने बाप दादों के पाप का घड़ा भर दो, हे सापो, हे करैतों के बच्चो, तुम नरक के दंट से कैसे बचोगे, इसलिए देखो, मैं तुम्हारे पास भविश्य द्वकताओं और बुद्धी मानों और शास्त्रियों को भेजता हो, और तुम उनमें से कितनों को मार डालोगे, और क्रूस पर चड़ाओगे, और कितनों को अपनी सभाओं में कोडे मारोगे, और एक नगर से दूसरे नगर में खदेरते फिरोगे, धर्मी हाबील से लेकर बिरियाह के पुत्र जकर्याह तक जिसे तुमने मंदिर और वेदी के बीच में मार डाला था, जितने धर्मियों का लोहू पृत्वी पर बहाया गया है, वो सब तुम्हारे सिर पर पड़ेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, ये सब बातें इस समय के लोगों प पर आ पड़ेंगी, हे यरुशलेम, हे यरुशलेम, तु जो भविश्य द्वक्ताओं को मार डालता है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें पत्थर वाह करता है, कितनी बार मैंने चाहा, कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखों के नीचे इकठे करती है वैसे ही मैं भी तेरे बालकों को इकठे कर लूँ, परन्तु तुमने न चाहा, देखो तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजाड छोड़ा जाता है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, अब से जब तक तुम न कहोगे, कि धन्य है वो जो प्रभू के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। क्या तुम ये सब नहीं देखते, मैं तुमसे सच कहता हूँ, यहाँ पत्थर पर पत्थर भी न छूटेगा, जो ढाया न जाएगा। और जब वो जैतून पहाड पर बैठा था, चेलो ने अलग उसके पास जाकर कहा, हम से कहे के ये बातें कब होंगी, और तेरे आने का और जगत के अंध का क्या चिन होगा। येशु ने उनको उत्तर दिया, सावधान रहो, कोई तुमें न भर्माने पाए, क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे, जो मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं मसीह हूँ, और बहुतों को भर्माएंगे, तुम युद्ध और लड़ाईयों की चर्चा सुनोंगे, देखो घबरा न ज परन्तु उस समय अंत न होगा, क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेंगे, और जगह जगह अकाल पड़ेंगे, और भुईडोल होंगे, ये सब बातें पीडाओं का आरंब होंगी, तब वे खलेश दिलाने के लिए तुम्हें पकड़वाएंगे और तुम्हें माड डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब जातियों के लोग तुमसे बैर रखेंगे, तब बहुत तेरे ठोकर खाएंगे, और एक दूसरे को पकड़वाएंगे, और एक दूसरे से बैर रखेंगे, और बहुत से जूटे भविश्य द्वकता उठ खड़े ह और बहुतों को भरमाएंगे और अधरम के बढ़ने से बहुतों का प्रेम ठंडा हो जाएगा परंतु जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा और राज्ये का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो तब अंत जाएगा सो जब तुम उस उजाडने वाली घ्रनित वस्तु को जिसकी चर्चा दानियल भविश्य द्वक्ता के द्वारा हुई थी पवित्र स्थान में खड़ी हुई देखो जो पड़े वो समझे तब जो यहूदिया में हो वे पहाड़ों पर भाग जाएं जो कोठे पर पर हो वो अपने घर में से सामान लेने को न उत्रे और जो खेत में हो वो अपना कपड़ा लेने को पीछे न लोटे उन दिनों में जो गर्भ वती और दूद पिलाती होँगी उनके लिए हाई हाई और प्रार्थना किया करो कि तुम्हें जाडे में या विश्राम के दिन भागना न पड़ी, क्योंकि उस समय ऐसा भारी क्लेश होगा, जैसा जगत के आरंब से नाब तक हुआ और न कभी होगा, यदि वे दिन घटाए न जाते, तो कोई प्राणी न बश्ता, परंतु चुने हुओं के कारण वे दिन घटाए जाएंगे, उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो, मसीह यहाँ है, या वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्य द्वक्ता उठ खड़े होंगे, और ऐसे बड़े चिन और अदभुत काम दिखाएंगे, कि यदि हो सके, तो चुने हुओं को भर्मा दें, देखो, मैंने पहल पहले से तुम से ये सब कुछ कह दिया है, इसलिए यदि वे तुम से कहें, देखो, वो जंगल में हैं, तो बाहर न निकल जाना, देखो, वो कोठरियों में हैं, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जैसे बिजली पूर्व से निकल कर पश्चिम तक चमक जाती है, वैसा ही मनु का प्रकाश जाता रहेगा, और तारे आकाश से गिर पड़ेंगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी, तब मनुष्य के पुत्र का चिन आकाश में दिखाई देगा, और तब पृत्वी के सब कुलों के लोग छाती पीटेंगे, और मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्त और एश्वर्य के साथ आकाश के बादनों पर आते देखेंगे, और वो तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भीजेगा, और वे आकाश के इस छोर से उस छोर तक चारों दिशाओं से उसके चुने हूँ को इकठा करेंगे, अंजीर के पेड से ये द्रिश्टांत सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है, इसी रीती से जब तुम इन सब बातों को देखो, तो जान लो कि वो निकट है, वरंद्वार ही पर है, मैं तुम से सच कहता हूँ, ज अब तक ये पीडी जाती न रहेगी, आकाश और पृत्वी तल जाएंगे, परन्तु मेरी बातें कभी न टलेंगी, उस दिन और उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता, न स्वर्क के दूत और न पुत्र, परन्तु केवल पिता, जैसे नूह के दिन थे, वैसा ही मनु तक लोग खाते पीते थे, और उनमें शादी होती थी, और जब तक जल प्रलय आकर उन सब को बहा न ले गया, तब तक उनको कुछ भी मालूम न पड़ा, वैसे ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा, उस समय दो जन खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा, और दूसरा छोड़ दिया जाएगा, दोस्त्रियां चक्की पीस्ती रहेंगी, एक ले ली जाएगी, और दूसरी छोड़ दी जाएगी, इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा प्रभू किस दिन आएगा, परंतु ये जान लो, कि यदि घर का स्वामी जानत कुछते भी नहीं हो, उसी घरी मनुष्य का पुत्र आ जाएगा, सो वो विश्वास योग्य और बुद्धिमान दास कौन है, जिसे स्वामी ने अपने नौकर चाकरों पर सरदार ठहराया, कि समय पर उन्हें भोजन दे, धन्य है वो, जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए, मैं तुमसे सच कहता हूँ, वो उसे अपनी सारी संपत्ती पर सरदार ठहराएगा, परन्तु यदि वो दुष्ट दास सोचने लगे, कि मेरे स्वामी के आने में देर है, और अपने साथी दासों को पीठने लगे, और पियकड़ों के साथ खाए पिये, तो उस दास क स्वामी ऐसे दिन आएगा, जब वो उसकी बाट न जोहता हो, और ऐसी घड़ी कि वो न जानता हो, और उसे भारी ताड़ना देकर उसका भाग कप्टियों के साथ ठहराएगा, वहारोना और दात पीसना होगा. पच्चीसवा अध्याए भी भर लिया, जब दूले के आने में देर हुई, तो वे सब उंगने लगीं, और सो गएं, आधी रात को धूम मची, कि देखो, दूला आ रहा है, उससे भेंट करने के लिए चलो, तब वे सब कुमारियां उठकर अपनी मशालें ठीक करने लगीं, और मुर्खों ने समझदारों से कहा, अपने तेल में से कुछ हमें भी दो, क्योंकि हमारी मशालें बुजी जाती हैं, परंतु समझदारों ने उत्तर दिया, कि संभव है, हमारे और तुमारे लिए पूरा नहो, भला तो ये है, कि तुम बेचने वालों के पास जाकर अपने लिए मोल ले लो जब वे मोल लेने को जा रही थी, तो दुलहा आ पहुँचा, और जो तयार थी, वे उसके साथ विवाह के घर में चली गई, और द्वार भंद किया गया, इसके बाद वे दूसरी कुवानिया भी आकर कहने लगी, हे स्वामी, हे स्वामी, हमारे लिए द्वार खोल दे, उस गड़ी को, क्योंकि ये उस मनुष्य कीसी दशा है, जिसने परदेश को जाते समय, अपने दासों को बुलाकर, अपनी संपत्ती उनको सौप दी, उसने एक को पांच तोड़े, दूसरे को दो, और तीसरे को एक, और थात हर एक को उसकी सामर्थ के अनुसार दिया, और तब परदेश चला गया, तब जिसको पांच तोड़े मिले थे, उसने तुरंत जाकर उनसे लेंदेन किया, और उससे पांच तोड़े और कमाए, इसी रीती से, जिसको दो मिले थे, उसने भी दो और कमाए, परंतु जिसको एक मिला था, उसने जाकर मिट्टी खो दी, और अपन दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा। जिसको पांच तोड़े मिले थे। उसने पांच तोड़े और लाकर कहा। स्वामी के आनंद में संभागी हो और जिसको दो तोड़े मिले थे। उसने भी आकर कहा। स्वामी मैं तुझे जानता था कि तु कठोर मनुष्य है। तु जहां कहीं नहीं बोता वहां काटता है। और जहां नहीं छीनता वहां से बटोरता है। सो मैं डर गया और जाकर तेरा तोड़ा मिट्टी में छिपा दिया। देख जो तेरा है वो ये है। उसके स्वामी ने उसे उत्तर दिया। हे दोष्ट और आलसी दास। जब तु ये जानता था कि जहां मैंने नहीं बोया वहां से काटता हूं। और जहां मैंने नहीं छीटा वहां से बटोरता हूं। तो तुझे चाहिए था कि मेरा रूपया सर्राफों को दे देता। तम मैं आकर अपना धन ब्याज समेत ले लेता। इसलिए वो तोड़ा उससे ले लो और जिसके पास दस तोड़े हैं उसको दे दो। क्योंकि जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा। परन्तु जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा। और इस निकम्मे दास को बाहर के अंधेरे में डाल दो जहां रोना और दांत पीसना होगा। तब राजा अपनी दहिनी और बक्रियों को बाई और खड़ी करेगा। तब राजा अपनी दहिनी और वालों से कहेगा हे मेरे पिता के धन्ने लोगो आओ उस राज्य के अधिकारी हो जाओ जो जगत के आदी से तुम्हारे लिए तैयार किया हुआ है। क्योंकि मैं भूका था और तुमने मुझे खाने को दिया। मैं प्यासा था और तुमने मुझे पानी पिलाया। मैं परदेशी था तुमने मुझे अपने घर में ठहराया। मैं नंगा था तुमने मुझे कपड़े पहिनाये। मैं बिमार था तुमने मेरी सुधी ली। मैं बंदी ग्रह में था। तुम मुझसे मिलने आए, तब धर्मी उसको उत्तर देंगे, कि हे प्रभु, हमने कब तुझे भूका देखा और खिलाया, या प्यासा देखा और पिलाया, हमने कब तुझे परदेशी देखा और अपने खर में ठहराया, या नंगा देखा और कपड़े पहनाए हमने कब तुझे बिमार या बंदी ग्रह में देखा और तुझसे मिलने आए तब राजा उन्हें उत्तर देगा मैं तुमसे सच कहता हूँ तुमने जो मेरे इन छोटे से छोटे भाईयों में से किसी एक के साथ किया वो मेरे ही साथ किया तब वो बाई ओर वालों से कहेगा हे स्रापित लोगों मेरे सामने से उस अनंत आग में चले जाओ जो शैतान और उसके दूतों के लिए तैयार की गई है क्योंकि मैं भूका था और तुमने मुझे खाने को नहीं दिया मैं प्यासा था और तुमने मुझे पानी नहीं पिलाया मैं परदेशी था और तुमने मुझे अपने घर में नहीं ठहराया मैं नंगा था और तुमने मुझे कपड़े नहीं पहिनाये बिमार और बंदी ग्रह में था और तुमने मेरी सुधी न ली तब वे उत्तर देंगे हे प्रभू, हमने तुझे कब भूका या प्यासा या परदेशी या नंगा या बिमार या बंदी ग्रह में देखा और तेरी सेवा ठहल नकी, तब वो उन्हें उत्तर देगा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुमने जो इन छोटे से छोटे में से किसी एक के साथ नहीं किया वो मेरे साथ नहीं किया और ये अनन्त डंड भोगेंगे परन्तु धर्मी अनन्त जीवन में प्रवेश करेंगे जब येशू ये सब बातें कह चुका तो अपने चेलों से कहने लगा तुम जानते हो कि दो दिन के बाद फसह का पर्व होगा और मनुष्य का पुत्र क्रूस पर चड़ाए जाने के लिए पकड़वाया जाएगा तब महायाजक और प्रजा के पुर्णी है काइफा नाम महायाजक के आंगन में इकठे हुए और आपस में विचार करने लगे कि येशू को चल से पकड़ कर मार डाले परंतुवे कहते थे कि पर्व के समय नहीं कहीं ऐसा ना हो के लोगों में बलवा मत जाए जब येशू बैत नियाह में शमावन कोड़ी के घर में था तो एक स्त्री संग मरमर के पात्र में बहु मोल इत्र लेकर उसके पास आई और जब वो भोजन करने बैठा था तो उसके सिर पर उंडेल दिया ये देखकर उसके चेले रिसियाए और कहने लगे इसका क्यों सत्यानाश किया गया ये तो अच्छे दाम पर बिक कर कंगालों को बांटा जा सकता था ये जानकर हीशू ने उनसे कहा स्त्री को क्यों सताते हो उसने मेरे साथ भलाई की है कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं परंतु मैं तुम्हारे साथ सदेव ना रहूँगा। उसने मेरी देह पर जो ये इत्र उंडेला है वो मेरे गाड़े जाने के लिए किया है। मैं तुमसे सच कहता हूँ, सारे जगत में जहां कहीं ये सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम का वरणन भी उसके स्मरण में किया जाएगा। तब यहूदा इस क्रियोती नाम बारह चेलों में से एक ने महायाजकों के पास जाकर कहा, यदी मैं उसे तुम्हारे हाथ पकडवा दूँ, तुम मुझे क्या दोगे। उन्होंने उसे तीस जान्दी के सिक्के तौल कर दे दिये, और वो उसी समय से उसे पकडवाने का अफसर ढूणने लगा। अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन, चेले यीशू के पास आकर पूछने लगे, तु कहा चाहता है कि हम तेरे लिए फसर खाने की तयारी करें। उसने कहा, नगर में फुलाने के पास जाकर उससे कहो, गुरू कहता है, मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ तेरे यहां पर्व मनाऊंगा। सो चेलों ने यीशू की आग्या मानी और फसर तयार किया, जब सांच हुई, तो वो बारों के साथ भोजन करने के लिए बैठा। जब वे खा रहे थे, तो उसने कहा, मैं तुम से सच कहता हूँ, तुम में से एक मुझे पकड़वाएगा। इस पर वे बहुत उदास हुए, और हर एक उससे पूछने लगा, ए गुरू, क्या वो मैं हूँ? उसने उत्तर दिया, जिसने मेरे साथ थाली में हाथ डाला है, वही मुझे पकड़वाएगा। मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य के लिए शोक है, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकड़वाया जाता है, यदि उस मनुष्य का जन ना होता, तो उसके लिए भला होता। तब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने कहा ए रब्भी क्या वो मैं हूँ उसने उससे कहा तू कह चुका जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और चेलों को दे कर कहा लोग खाओ ये मेरी देह है फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें दे कर कहा तुम सब इसमें से पियो क्योंकि ये वाचा का मेरा वो लोहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित बहाया जाता है मैं तुम से कहता हूँ कि दाख का ये रस उस दिन तक कभी ना पियूँगा जब तक तुम्हारे साथ अपने पिता के राज्य में नया ना पियूँँ फिर वे भजन गाकर जैतून पहाड पर गए तब हीशु ने उनसे कहा तुम सब आज ही रात को मिरे विशय में ठोकर खाओगे भीडएं तितर-बितर हो जाएंगी परंतू मैं अपने जी उठने के बाद तुम से पहले गलील को जाऊंगा इस पर पत्रस ने उससे कहा यदि सब तेरे विशय में ठोकर खाएं तो खाएं परंतू मैं कभी भी ठोकर ना खाऊंगा एशु ने उससे कहा पत्रस ने उससे कहा, यदी मुझे तेरे साथ मरना भी हो, तो भी मैं तुझ से कभी न मुकरूंगा ऐसा ही सब चेलों ने भी कहा, तब हीशु अपने चेलों के साथ गत समनी नाम एक स्थान में आया, और अपने चेलों से कहने लगा, यहीं बैठे रहना, जब तक की मैं वहाँ जाकर प्रार्थना करूं, और वो पत्रस और जब्दी के दोनों पुत्रों को साथ ले गया, और उदास और व्याकुल होने लगा, तब उसने उनसे कहा, मेरा जीब बहुत उदास है, यहां तक की मेरे प्राण निकला चाहते हैं, तुम यहीं ठहरों और मेरे साथ जाकते रहों, फिर वो थोड़ा और आगे बढ़कर मुझ के बल गिरा, और यह प्रार्थना करने लगा, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, परन्तु जैसा तू चाहता है, वैसा ही हो, फिर जेलों के पास आकर उन्हें सोते पाया, और पत्रस से कहा, क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जाक सके, जाकते रहो और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में न पड़ो, आत्मा तो तैयार है, परन्तु शरीर दुर्बल है, फिर उसने दूसरी बार जाकर ये प्रार्थना की, हे मेरे पिता, यदि ये मेरे पिये बिना नहीं हट सकता, तो तेरी इच्छा पूरी हो, तब उसने आकर उन्हें फिर सोते पाया, क्योंकि उनकी आँखें नीन से भरी थी, और उन्हें छोड़ कर फिर चला गया, और वही बात फिर कहकर तीसरी बार प्रार्थना की, तब उ तोते रहो, और विश्राम करो, देखो, घड़ी आ पहुची है, और मनुष्य का पुत्र, पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, उठो, चले, देखो, मेरा पकड़वाने वाला निखट आ पहुचा है, वो ये कहे ही रहा था, कि देखो, यहूदा जो बारहों में से एक था, आया, और उसके साथ, महायाजकों और लोगों के पुर्णियों की और से बड़ी भीड, तलवारें और लाठियां लिये हुए आई, उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था, जिसको मैं चूम लूँ, वही है, उसे पकड़ लिना, और तुरंट यीशू के पास आकर कहा, हे रब्बी, नमस्कार, और उसको बहुत चूमा, यीशू ने उससे कहा, हे मित्र, जिस काम के लिए तू आया है, उसे कर ली, तब उन्होंने पास आकर यीशू पर हाथ डाले, और उसे पकड़ लिया, और देखो, यीशू के साथियों में से एक ने हाथ बढ़ा कर अपनी तलवार खीच ली, और महायाजक के दास पर चला कर उसका कान उड़ा दिया, तब हीशू ने उससे कहा, अपनी तलवार काठी में रख ले, क्योंकि जो तलवार चलाते हैं, वे सब तलवार से नाश किये जाएंगे, क्या तू नहीं समझता कि मैं अपने पिता से बिनती कर सकता हूँ, और वो स्वर्ग दूतों की बारह बल्टन से अधिक मेरे पास अभी उपस्थित कर देगा, परन्तु पवित्र शास्त्र की वे बातें कि ऐसा ही होना आवश्य है, क्योंकर पूरी होगी, उसी घड़ी यीशू ने भीड से कहा, क्या तुम तलवारें और लाठियां लेकर मुझे डाकू के समान पकड़ने के लिए निकले हो, मैं हर दिन मंदिर में बैठकर उपदेश दिया करता था, और तुमने मुझे नहीं पकड़ा, परंतु ये सब इसलिए हुआ है, कि भविश्य द्वक्ताओं के वचन पूरे हो, तब सब जेले उसे छोड़ कर भाग गए, और यीशू के पकड़वाने वाले उसको काईफा नाम महायाजक के पास ले गए, जहां शास्त्री और पुर्निये इकठे हुए थे, और पतरस द महासभा, यीशू को मार डालने के लिए उसके विरोध में जूटी गवाही की खोज में थे, परंतु बहुत से जूटे गवाहों के आने पर भी न पाई, अंत में दो जनों ने आकर कहा, इसने कहा है, मैं परमेश्वर के मंदर को धा सकता हूँ, और उसे तीन दिन में पना सकता हूँ, तब महायाजक ने खड़े होकर उससे कहा, तू कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं, परंतु यीशू चुप रहा, महायाजक ने उससे कहा, मैं तुझे जीवते परमेश्वर की शपत देता हूँ, यदि तू परमेश् तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्ति मान की दाहिनी और बैठे और आकाश के बादलों पर आते देखोगे, तब महायाजक ने अपने वस्तर फाड़ कर कहा, इसने परमेश्वर की निंदा की है, अब हमें गवाहों का क्या प्रयोजन? देखो, तुमने अभी ये निंदा सुनी है, तुम क्या समझते हैं? उन्होंने उत्तर दिया, ये वद होने के योग्य है, तब उन्होंने उसके मूँ पर धूका और उसे घूसे मारें, और उन्हे थपड मार कर कहा, ये मसी, हमसे भविशवानी करके कहें, किसने तुझे मा और पत्रस बाहर आंगर में बैठा हुआ था, कि एक लॉंडी ने उसके पास आकर कहा, तू भी ये शुगलीली के साथ था, उसने सब के सामने ये कहकर इंकार किया, और कहा, मैं नहीं जानता तू क्या कह रही है, जब वो बाहर डेवडी में चला गया, तो दूसरी ने उसे देखकर उनसे जो वहां थे कहा, ये भी तो ये शुग नासरी के साथ था, उसने शपत खाकर फिर इंकार किया, मैं उस मनुष्य को नहीं जानता, थोड़ी देर के बाद जो वहां खड़े थे, उन्होंने पत्रस के पास आकर उससे कहा, तो भी उनमें से एक है, क्योंकि ते पत्रस को ये शु की कही हुई बात स्मरण आई, कि मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा, और वो बाहर जाकर फूट फूट कर रोने लगा। जब भोर हुई, तो सब महायाजकों और लोगों के पुर्णियों ने येशु के मार डालने की सम्मती की, और उन्होंने उसे बांधा और ले जाकर पीला तुस हाकिम के हाथ में सौप दिया, जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने देखा, कि वो दोशी ठहराया गया है, तो वो पश्टाया और वे तीस चांदी के सिक्के महायाजकों और पुर्णियों के पास फेर लाया, और कहा, मैंने निर्दोशी को गहात के लिए पकड़वा कर पाप किया है, उन्होंने कहा, आमे क्या, तू ही जान, तब वो उन सिक्कों को मंदिर में फेंक कर चला गय और जाकर अपने आप को भासी दी, महायाजकों ने उन सिक्कों को लेकर कहा, इन्हें भंडार में रखना उचित नहीं, क्योंकि ये लहू का दाम है, सो उन्होंने सम्मती करके, उन सिक्कों से पर्देशियों के गाड़ने के लिए कुमहार का खेत मोल ले लिया, इस कारण, वो खेत आज तक लहू का खेत कहलाता है, तब जो वचन यिर्मियाह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हुआ कि, उन्होंने वे तीस सिक्के, अर्थात उस ठहराए हुए मूल्य को, जिसे इस्राइल की संतान में से कितनों ने ठहराया था, ले लिया, और जैसे प्रभु ने मुझे आज्या दी थी, वैसे ही उन्हें कुमहार के खेत के मूल्य में दे दिया, जब यीशू हाकिम के सामने खड़ा था, तो हाकिम ने उससे पूछा, क्या तू यहुद्यों का राजा है? यीशू ने उससे कहा, तू आप ही कह रहा है, जब महायाजक और पुर्निये उस पर दोश लगा रहे थे, तो उसने कुछ उत्तर नहीं दिया, इस पर पीला तूस ने उससे कहा, क्या तू नहीं सुनता कि ये तेरे विरोध में कितनी गवाईयां दे रहे हैं? परन्तू उसने उसको एक बात का भी उत्तर नहीं दिया, यहां तक कि हाकिम को बड़ा आश्चरे हुआ, और हाकिम की ये रीती थी, कि उस पर्व में लोगों के लिए किसी एक बधुए को, ज तो पीलात उसने उनसे कहा, तुम किसको चाते हो कि मैं तुम्हारे लिए छोड़ दूँ, पर अबबा को या यिशु को जो मसी कहलाता है, क्योंकि वो जानता था कि उन्होंने उसे डाह से पकड़वाया था, जब वो न्याय के गद्दी पर बैठा हुआ था, तो उसकी पत आज सौपन में उसके करण बहुत दुख उठाया है, महायाजकों और पुर्णियों ने लोगों को उभारा कि वे वे बरबा को मांग लें और यिशु को नाश कराएं, हाकिम ने उनसे पूछा, इन दोनों में से किसको चाते हो कि तुम्हारे लिए छोड़ दूँ, उन्हो सब ने उससे कहा, हाकिम ने कहा, परंतु वे और भी चिला कर कहने लगे, जब पीलात उसने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता, परंतु इसके विपरीत भुलड होता जाता है, तो उसने पानी लेकर भीड के सामने अपने हाथ दोए और कहा, मैं इस धर्मी के लोहू से लिदोश हूँ, तुम ही जानों, सब लोगों ने उत्तर दिया, इसका लोहू हम पर और हमारी संतान पर हो, इस पर उसने परब्बा को उनके लिए छोड़ दिया, और यिशु को ग पल्टन उसके जहू और इकठी की, और उसके कमड़े उतार कर उसे किर्मजी बागा पहनाना, और कांटों का भुकुट भूत कर उसके सिर पर रखा, और उसके दाहिने हाथ में सरकंडा दिया, और उसके आगे घुटने टेक कर उसे धट्टे में उडाने लगे, ए यहुद और उसके राजा नमस्कार, और उस पर थूका, और वही सरकंडा लेकर उसके सिर पर वारने लगे, जब वे उसका धट्टा कर चुके, तो वो बागा उस पर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए, और क्रूस पर चड़ाने के लिए ले चले, बाहर जाते हुए, उ उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा, कि उसका क्रूस उठा ले चले, और उस स्थान पर जो गुलगुता नाम की जगा, अर्थात खोपडी का स्थान कहलाता है, पहुचकर, उन्होंने पित मिलाया हुआ दाख रस उसे पीने को दिया, परंतु उसने चक कर पीना न चाहा, तब उन्होंने उसे क्रूस पर चड़ाया, और चिठियां डाल कर उसके कपड़े पांट लिये, और वहां बैठ कर उसका पहरा देने लगे, और उसका दोश पत्र उसके सिर के उपर लगाया, ये यहूदियों का राजा यीशु है, तब उसके साथ दो डाकू, एक दाहिने और एक बाए क्रूसों पर चड़ाये गए, और आने जाने वाले सिर हिला हिला कर उसकी निंदा करते थे, और ये कहते थे, ए मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले, अपने आपको तो बचा, यदि तू परमेश्वर का पुत्र है, तो क्रूस पर से उतरा, इ इसने औरों को बचाया, और अपने को नहीं बचा सकता, ये तो इसराइल का राजा है, क्रूस पर से उतराए, तो हम उस पर विश्वास करें, उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है, यदि वो इसको चाहता है, तो आप इसे छुडा ले, क्योंकि इसने कहा था, मैं इसी प्रकार, डाकू भी, जो उसके साथ कुरूसों पर चड़ाए गए थे, उसकी निंदा करते थे, दो पहर से लेकर तीसरे पहर तक, उस सारे देश में अंधेरा चाया रहा, तीसरे पहर के लिकट, ये शु ने बड़े शब्दों से पुकार कर कहा, एली, एली, लमाश बक्तनी, अर्थात, हे मेरे परमेश्वार, हे मेरे परमेश्वार, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, जो वहां खड़े थे, उन में से कितनों ने ये सुनकर कहा, भोथ हो एलिया को पुकारता है, उन में से एक तुरंट दोड़ा, और स्पंज लेकर सिर्के में डुबोया, और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया, और उने कहा, रह जाओ, देखें एलिया उसे बचाने आता है कि नहीं, तब ये शु ने फिर बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये, और देखो, मंदिर का पर्दा उपर से नीचे तक भटकर दो टुपड़े हो गया, और धर्ती डोल गई, और चटाने दड़क गई, और कबरे खुल गई, और सोय हुए पवित्र लोगों की बहुत लोथे जी उठी, और उसके जी उठने के बाद, वे खबरों में से निकल कर, पवित्र नगर में गए, और पहतों को दिखाई दिये, तब सूबेदार और जो उसके साथ यीशू का पहरा दे रहे थे, भूई डोल और जो कुछ हुआ था देखकर अत्यंत डर गए, और कहा, सच मुझ ये परमेश्वर का पुत्र था, वह बहुत सिस्त्रियां, जो गलील से यीशू की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी, दूर से ये देख रही थी, उनमें मरियम, मगतलीदी और याकूब और योसेस की माता मरियम और जब्दी के पुत्रों की माता थी, जब साज हुई, तो योसुफ नाम अरियम तिहा का एक धनी मनुष्य, जो आप ही यीशू का चेला था, आया, उसने पीलात उसके पास जाकर यीशू की लाश मांगी, इस पर पीलात उसने दे देने की आग्या दी, योसुफ ने लाश को लेकर उसे उजवल चादर में लपेटा, और उसे अपनी नई खबर में रखा, जो उसने चटान में खुदवाई थी, और कबर के द्वार पर बड़ा पत्थर लुड़का कर चला गया, और मरियम, मगद लीनी और दूसरी मरियम, वहां कबर के सामने बैठी थी, दूसरे दिन जो तैयारी के दिन के बाद का दिन था, महायाजकों और फरीसियों ने पीलात उसके पास इकट्थे होकर कहा, हे महाराज, हमें स्मरन है कि उस भर्माने वाले ने अपने जीते जी कहा था, मैं तीन दिन के बाद जी उठूँगा, तो आग्या दे कि तिसरे दिन तक कबर की रखवाली की जाए, ऐसा नो हो कि उसके छेले आकर उसे चुरा ले जाए, और लोगों से कहने लगें कि वह मरे हो में से जी उठा है, तब पिछला धोका पहले से भी बुरा होगा, पिलत उसने उन से कहा, तुम्हारे पास पहरियों तो हैं, जाओ, अपनी समझ के अनुसाल रखवाली करो, सो वे पहरियों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मुहर लगा कर कबर की रखवाली की, सब्ध के दिन के बाद सब्ता के पहले दिन, पहपढ़ते ही मर्यम मगदलीनी और दूसरी मर्यम कबर को देखने आई, और देखो, एक बड़ा भूई डोल हुआ, क्योंकि प्रभू का एक दूद स्वर्ग से उतरा और पास आकर उसने पत्थर को लड़का दिया और उस पर बैठ गया, उसका दूप बिजली कासा और उसका वस्त्र पाले की नाई उज्ज्वल था, उसके भय से पहरुए काप उठे और मृतक समान हो गए, स्वर्ग दूद ने इस द्रियों से कहा, तुम मड़ दरो, मैं जानता हूँ, कि तुम येश्यु को जो कुम्स पर चड़ाया गया था, दूप की हो, वो यहाँ नहीं है, पर तुम अपने वचन के अनुसान, जी उठाए, आवा, ये स्थान देखो, जहां प्रभू पढ़ और शिग्र जाकर उसके चेलों से कहा, वो मर्त को में से जीवता है, और देखो, वो तुम से भेह में गलील को जाता है, वहाँ उसका दर्शिक पाओ गया, देखो, मैंने तुम से कह दिया, और वे, भय और बड़े आनंद के साथ कब्र से शिख्र लोट कर उसके चेलों को स समाचार देने के लिए दोड़ गई, और देखो, यीशू उन्हें मिला, और कहा, सलाम, और उन्होंने पास आकर और उसके पाओं पकड़ कर उसको दंडवत किया, तब यीशू ने उनसे कहा, मत डरो, मेरे भाईयों से जाकर कहू, कि गलील को चले जाएं, वहां मुझे देखेंगे, वे जाही रही थी, कि देखो, पहरूँ में से कितनों ने नगर में आकर, पूरा हाल महायाजकों से कह सुनाया, तब उन्होंने पुर्नियों के साथ इकठे होकर सम्मती की, और सिपाहियों को बहुत चांदी देकर कहा, ये कहना के रात को जब हम सो रहे थे, तो उसके चेले आकर उसे चुरा ले गए, और यदि ये बात हाकिम के कान तक पहुँचेगी, तो हम उसे समझा लेंगे, और तुम्हें जोखिम से बचा लेंगे, सो उन्होंने रुपई लेकर, जैसा सिखाए गए थे, वैसा ही किया, और ये बात आज तक यहूदियों में प्रचलित है, और ग्यार है चेले गलील में उस पहाड पर गए, जिसे येशु ने उन्हें बताया था, और उन्होंने उसके दर्शन पाकर उसे प्रणाम किया, पर किसी किसी को संदे हुआ, येशु ने उनके पास आकर कहा, स्वर्ग और प्रिथ्वी का सारा अधिकार मुझे दिया गया है, इसलिए तुन जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ, और उन्हें पिता और बुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बप्तिस्मा दो, और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्या दी है, मानना सिखाओ, और देखू, मैं जगत के अंत तक सदय तुम्हारे संग हूँ.